ये 2 घंटे 10 मिनट की वीडियो के बाद मैं वादा करता हूं आपसे दोस्तों कि आप ऐसे अपना पीसीएम सब्जेक्ट का जो ट्वेल्थ के स्टूडेंट हो वो लोग एकदम मास्टर बनोगे, आप ऐसे महारत हासिल करने वाले हो। जो भी 2023 में Exam देने वाले हो ना उसमें फोर करके आने वाले हो, यकीन कर इतना अगर पढ़ते हो ना तो 95 प्लस आपको कोई नहीं रोक सकता है। 500 प्लस Subjective Question का जो हमने टारगेट लेकर के चला है आज के इस वीडियो में, उसका 10% क्या 100% कवर अप करने वाले हैं। 500 प्लस, चाहे Physics हो, Biology हो, केमिस्ट्री हो, सभी के Subjective Question की बात कर रहा हूँ मेरे प्यारे दोस्त। आपको यूट्यूब पे तो लाखों ढेरों मिल जाएंगे ऑब्जेक्टिव कराने वाले, लेकिन सब्जेक्टिव कराने वाला कोई नहीं मिलेगा। सब्जेक्टिव में तो फंस जाओगे ना। तो ऑब्जेक्टिव का सीरीज तो हज़ार वीडियो आने वाला है, लेकिन ये जो सब्जेक्टिव अगर, अगर आप इसे कवर अप कर लेते हो ना तो 95% अगर आप चाहते हो Physics Chemistry Biology को मिला करके आपका कहीं नहीं जाने वाला है। बस 2 घंटे 10 मिनट की वीडियो है, आराम से समझो कि प्रवचन चल रहा है, घूम घूम करके क्लास जैसे आपको करना कर लो। बस ये सारे क्वेश्चन आप ऐसे दिमाग में रख लेना, आपको काम बन जाएगा। 2023 में Exam देने जाओगे ना तो आप खुद सोचोगे कि हाँ किसी ने मुझे ये क्वेश्चन कराया था, बताया था, और ये सारे क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पीडीएफ हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में होने वाले हैं। पहला जो सेक्शन हम लोग कवर करेंगे वो हम लोग का Physics से होगा। Physics के मोस्ट important Question को देखेंगे, फिर हम चलेंगे Biology की तरफ, और फिर आखिर में जो आपका सेशन होगा वो होगा केमिस्ट्री का। तो 2 घंटे 10 से 15 मिनट की वीडियो है यारो, आराम से बैठो, अपने कुर्सी की पेटी बांध लो और आराम से इस क्लास को कवर अप कर लो। और यकीन करना जब उठोगे इस क्लास को ख़त्म करने के बाद आप क्वेश्चन बैंक उठा लेना, कोई पिछले ईयर का केस पेपर उठा लेना, जो उठाना उठा लेना, उसके बाद देखना कि आपको वो सारे क्वेश्चन मिलते हैं या नहीं है। तो चलिए अब ज़्यादा देर बकवास करेंगे तो बोलिएगा 2 मिनट से पका रहा है, आगे 2 घंटा पकाएगा। तो चलिए पहला क्वेश्चन जो कि Physics का होने वाला है आपके स्क्रीन पर है, उसको ध्यान से देखिएगा। उसके बाद हम लोग चलेंगे सीधा Biology की तरफ। तो पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, वीडियो पसंद आए, 2 घंटे की मेहनत है तो लाइक करना, नहीं आया तो डिसलाइक करके जा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बहरहाल क्वेश्चन आपको Exam में बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, तो उसके लिए ज़रूर आपको बोलूँगा कि बने रहना वीडियो पर। चलो पहला क्वेश्चन जो कि आपके स्क्रीन पर है Physics सेक्शन से, उसको देखते हैं, फिर ओवरऑल चलेंगे Biology की तरफ। तो पहला आपके स्क्रीन पर Physics का
Name two basic properties of electric charge. Electric charge का दो बेसिक प्रॉपर्टीज आपको लिखना है, जो कि बिहार बोर्ड 2012 में ये क्वेश्चन पूछा हुआ है। तो बेसिक प्रॉपर्टीज आपका इलेक्ट्रिक चार्ज का तो क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज और कंजर्वेशन ऑफ चार्ज, यही सेम चीज़ आप इसका देख लो हिंदी में। आवेश के दो गुण नियम, तो आवेश क्वांट क्वांटमीकृत होता है और आवेश संरक्षित होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ मेरे प्यारे दोस्त, देखिए जो लोग 1 से 5 तक पिछला वीडियो देखे होंगे उसके लिए वीडियो नहीं है, वो स्किप कर सकते हो, आगे तक सीधा 6 क्वेश्चन से देखना। कहता है अगर पूरा देख लोगे तो कोई दिक्कत नहीं, आपका रिवीजन ही हो जाएगा। Next question number 2, what is the principle of conservation of charge. देखो 2020 और 2022 में पूछा है, ठीक है, 2020 और 2022 में पूछ चुका है, 2023 में भी पूछने का चांसेस है।
Principle of conservation of charge क्या होता है? तो total principle of conservation of charge equal to zero. Total total charge on an isolated system remains constant, this is known as the principle of conservation of charge. ठीक है, जो जीरो रह जाए या कांस्टेंट रहे तो उसको बोलते हैं principle of conservation of charge. Question number 3 हमारे प्यारे दोस्त, is charge possible on a photon? क्या चार्ज पॉसिबल है फोटोन पर? तो हाँ भाई, ध्यान से इसको देखना, एक मोस्ट important Question है। कहता क्या है, photon is a energy pocket, energy of each photon is h mu. Photon आपका एक एनर्जी पॉकेट होता है और energy of each photon is h mu, where h is equals to Planck's constant and mu is equals to frequency of radiations. Since rest mass of photon is zero, so it can't have charge. तो देखो भाई, फोटोन पे चार्ज होने वाला नहीं है, तो इसका आंसर होगा नहीं। ठीक है, चलिए बहरहाल क्वेश्चन नंबर 4 कहता है will the mass of a body change after charging. तो ये मैंने जो बताया था कि इसमें आपका जो अगर बॉडी चार्ज होता है तो हाँ मास में उसका चेंजेस आता है, अगर गेन करेगा या लॉस करेगा तो उसका मास में चेंजेस आएगा। चलिए कहता क्या है, since we know that charging of a body depends upon transfer of electrons, जैसा कि हम लोग जानते हैं कि किसी भी बॉडी का चार्जिंग हम लोग का डिपेंड करता है ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स पर, इसीलिए so if a body becomes negatively charge, अगर कोई बॉडी निगेटिव चार्ज हो जाए तो वह इलेक्ट्रॉन्स को गेन करेगा। क्या करेगा वो? इलेक्ट्रॉन्स को गेन करेगा। That its mass will increase and if a body, तो जिससे क्या होगा उसका कि मास क्या होगा, इंक्रीज करेगा, गेन करेगा तो मास तो इंक्रीज करना ऑब्वियस सी बात है, तो इंक्रीज कर जाएगा। इसीलिए अगर कोई और अगर कोई बॉडी आपका पॉजिटिवली चार्ज हो जाए तो वो इलेक्ट्रॉन को लॉस करेगा और उसका जो मास है वो डिक्रीज करेगा। Hence it proves that body have mass and change their masses after charging. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आते हैं क्वेश्चन नंबर 5 की तरफ। What is the importance of writing Coulomb force in a vector form? क्या आपका इंपॉर्टेंस होता है वेक्टर फॉर्म में लिखने का कूलम फोर्स को? तो बहुत फायदे हैं उसको लिखने का। देखिए दो फायदा यहाँ पर मैं बता देता हूँ, दो दो इंपॉर्टेंस है। तो कहता क्या है, the vector form of a the vector form of a Coulomb force shows that Coulomb force is equal in magnitude but opposite in direction. तो ये अच्छा बात है, आप ये तो बता देता है कि मैग्नीट्यूड में आपका इक्वल है लेकिन अपोजिट है डायरेक्शन में, तो ये फायदा हो गया। दूसरा जो वेक्टर फॉर्म होता है कूलम फोर्स का, वो बताता है Coulomb force acts along the joining charges, hence the Coulomb force is central force. ये भी बताता है कि कूलम फोर्स एक आपका सेंट्रल फोर्स है। अब इसी सेंट्रल फोर्स का क्वेश्चन नीचे में है, डिस्कस करते हैं। चलिए, तो ये सेम चीज़ हिंदी में भी है। विद्युत आवेश के दो मूल गुणों को लिखें। आवेश संरक्षण का सिद्धांत क्या है, उसके बाद क्या फोटोन पर आवेश संभव है, उसके बाद क्या किसी वस्तु को आवेशित करने पर उसका द्रव्यमान बदल जाएगा, अभी थोड़ी देर पहले बताया गया। उसके बाद कूलम्ब बल को स, स, सदिश रूप में लिखने से क्या लाभ है। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, Coulomb force is a central force, अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया, तो आखिर ऐसा क्यों? तो कूलम्ब फोर्स सेंट्रल फोर्स होता है क्योंकि जो यहाँ फिगर है इसको आप देख लेना। Coulomb force acts along the line joining both charges. Coulomb force क्या करता है, एक्ट्स अलोंग द लाइन, जो भी आपका है दोनों जो चार्जेस है दोनों के बीच का चार्ज, बोथ चार्ज के बीच जो काम करता है, इसीलिए, इसीलिए कूलम्ब फोर्स को सेंट्रल फोर्स कहा जाता है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 7 मेरे प्यारे दोस्त, ये 2010 में पूछा है। What are the limitations of Coulomb's force. Coulomb से रिलेटेड क्वेश्चन आता है, बहुत आता है, तो कुछ लिमिटेशंस है यहाँ पर कूलम्ब का, देख लीजिए। It is only applicable for point charge. देखो कूलम्ब फोर्स आप म-, बड़े चार्ज के लिए नहीं कर सकते, सिर्फ पॉइंट चार्ज के लिए आप यूज़ कर सकते हो। ठीक है, दूसरा it is only applicable for static charge, और ये आपका स्टैटिक स्थिर जो है रुका हुआ चार्ज है उसके लिए ही है, मूविंग चार्ज के लिए नहीं है। तीसरा, it is difficult to apply the charges are in arbitrary shape because those causes those cases we can not determine the distance between the charges. देखिए आप ये डिफिकल्ट हो जाएगा जब आप इसे कैलकुलेट करोगे ना आर्बिट्री किसी शेप पे, तो आपको दिक्कत हो जाएगा चार्जेस को ऐसे डिस्टेंस दोनों के बीच में काउंट करने का। तो ये कूलम्ब फोर्स का एक डिमेरिट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आते हैं मेरे प्यारे दोस्त 8 number, what do you mean by intensity of electric field. What do you mean by intensity of electric field, देख लो 2020 में पूछा है, 2023 में भी पूछने की संभावना है। इलेक्ट्रिक फील्ड का इंटेंसिटी से आप क्या समझते हो? तो देखिए इलेक्ट्रिक फील्ड हम लोग पहले देख लेते हैं क्या होता है। Force on unit positive, unit positive charge यानी कि test charge is called electric field. कोई दिक्कत? यूनिट पॉजिटिव चार्ज पे जो है सो फोर्स लगेगा उसको हम लोग बोलते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड। इलेक्ट्रिक फील्ड बराबर होता है फोर्स बटे charge, E equals to F by Q. समझ गए? तो इलेक्ट्रिक फील्ड से क्या समझते हैं तो समझ गए, 2 नंबर के लिए बन जाएगा। क्वेश्चन नंबर 9 मेरे प्यारे दोस्त, define electric field intensity in current carrying conductor and equipotential surface. M V V I है 2023 के लिए रट्टा मार के जाइएगा, एम वी वी आई क्वेश्चन है। ये सब क्वेश्चन आने के संभावना 10 में से 9 बार हो गया, बहुत बार होता है। बहरहाल ये 2013 में भी पूछ चुका है क्वेश्चन। चलिए इलेक्ट्रिक फील्ड का हम लोग को पता चल चुका है थोड़ा पहले पढ़े कि यूनिट पॉजिटिव चार्ज पे जो आपका लगेगा, लेकिन हम लोग का क्या पूछा था करंट कैरिंग कंडक्टर पे। तो ध्यान से देखो, force on unit positive charge at any point of the current carrying conductor is called electric field. Simple सी बात है, बस करंट कैरिंग कंडक्टर कर लेंगे उसके जगह, तो electric field is to force by charge, E is to F by Q. अब इक्विपोटेंशियल सरफेस पे आते हैं, तो surface which has equal potential at all its point is called equipotential surface. Simple सी बात है, electric field is always perpendicular to an equipotential surface. इसको अंडरलाइन कर लीजिएगा, एमवीवीआई 2023 में रहेगा ही रहेगा, आपका ऑब्जेक्टिव में रहे चाहे एक नंबर में रहे, रहेगा ही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 10 जो कि आज की वीडियो का लाइन है, draw lines of force of electric field due to system of two equal point charge. ये बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है, सिर्फ 2017 में नहीं उससे पहले भी पूछा गया है, लेकिन बहुत बार पूछता है। तो ये उसका आपका देख सकते हैं, ये हो गया इसका ठीक है हमारे प्यारे दोस्त, नंबर हम लोग अब 11 की तरफ कहता है write down the difference between electric field lines and magnetic field force. आपको इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस और मैग्नेटिक, उम, फील्ड फोर्स के बीच में आपको क्या लिखना है, डिफरेंस लिखना है मेरे प्यारे दोस्त। तो दोनों के बीच का डिफरेंस यहाँ पर लिख चुका हूँ मैं, देखना है इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस का और यहाँ पर फिर ऐसे मैग्नेटिक फील्ड। और ये जो क्वेश्चन है ये एम वी वी आई है, इसको भूल से भी स्किप मत करना, ये काफ़ी important Question है, रट्टा मार के इसको जाना। तो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस कहता है electric field lines do not complete a loop, लेकिन मैग्नेटिक फील्ड लाइंस आपका ऐसे, अ, क्या करता है, लूप को कंप्लीट करता है। उसी के तहत फिर दूसरा electric field lines are perpendicular to the surface of conductor. ठीक है, परपेंडिकुलर होता है किसी भी सरफेस, किसका, तो कंडक्टर के। लेकिन यहाँ पर जो magnetic field lines are at any angle, किसी भी एंगल पे हो सकता है, लेकिन इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस केवल और केवल 90 डिग्री पे ही होगा, लेकिन मैग्नेटिक फील्ड लाइंस किसी भी एंगल पे हो सकता है। थर्ड जो डिफरेंस है, electric field lines do not exist inside a conductor. Electric field lines किसी कंडक्टर के अंदर आपको नहीं मिलेगा, लेकिन मैग्नेटिक फील्ड लाइंस आपको मिलेगा। ठीक है, चलिए यही था डिफरेंस हमारा। क्वेश्चन नंबर 12 क्या कहता है आपके स्क्रीन पर देख सकते हो, 2014 के बिहार बोर्ड में पूछा हुआ है। कहता है electric field lines never intersect each other, why? Electric field lines कभी एक दूसरे से इंटरसेक्ट नहीं करता, क्यों? और ये एक आपका मोस्ट important Question है, भले ही एक बार पूछा है लेकिन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है ये। Can two equipotential surface interact, बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, इसको बहुत अच्छे तरीके से सर ऐसे क्लास में समझाया करते हैं, अगर ऐसे आप लोग क्लास करते हो तो बहुत बेहतरीन तरीके से इसको समझाते हैं। तो कहता है क्या आंसर देखिएगा, answer if electric field lines intersect each other then there will be a two different direction of electric field at a single point which is not possible, so electric field lines never intersect each other. देख मेरे भाई, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस अगर इंटरसेक्ट करता है, इंटरसेक्ट कर गया तो दो गो डायरेक्शन बन जाएगा, दो गो डायरेक्शन बन जाएगा, इसीलिए, इसीलिए इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस कभी भी आपका ऐसे इंटरसेक्ट नहीं करता है, क्योंकि दो लाइन पॉसिबल है ही नहीं, दो डायरेक्शन पॉसिबल है ही नहीं, एक ही डायरेक्शन उसके लिए पॉसिबल है। ठीक है, उसके बाद electric field is always perpendicular to an equipotential surface. थोड़ा देर पहले भी जो क्वेश्चन नंबर आपने देखा उसमें भी मैंने ये बताया सरफेस के परपेंडिकुलर होता है। If two equipotential surfaces intersect each other then, then they will have two different direction. तो इसके पास दो डिफरेंट डायरेक्शंस होगा of electric field at a single point of interaction, which is not possible, so two equipotential surface never intersect each other. इसी तरीके से आपका दो इक्विपोटेंशियल सरफेस भी एक दूसरे के साथ कभी भी इंटरसेक्ट नहीं करेगा। चलिए क्वेश्चन नंबर कहता है हमारे प्यारे दोस्त फोर्टीन थर्टी नंबर कहता है, write down the behaviour of a conductor inside an electric field. देखिए ये आपका इलेक्ट्रिक फील्ड बना हुआ है, ये आपका इलेक्ट्रिक फील्ड, इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ निगेटिव यहाँ पॉजिटिव, ये बीच में कंडक्टर रखा गया है, इलेक्ट्रिसिटी इसका जीरो है, वेलोसिटी इसका कांस्टेंट है। तो देखिए रख दिए गया, तो देखिए क्या क्या इस पे होगा।
क्या क्या इसका बिहेवियर होगा देखिए, negative charge will develop on the surface of opposite electric charge field and positive charge will develop on the surface in the direction of electric field. देख सकते हो निगेटिव चार्ज यहाँ पर डेवलप हुआ और डायरेक्शन यही जो डायरेक्शन है उसी में आपका पॉजिटिव चार्ज भी उत्पन्न हुआ है। दूसरा देखिए behaviour, electric field will be perpendicular to the surface of conductor. Electric field यहाँ देख लो, ये जो कंडक्टर है जितना भी, ये सब में यहाँ पर देखोगे तो ये परपेंडिकुलर आपका बन रहा है, यहाँ पर आपका परपेंडिकुलर बन रहा है, यहाँ पर आपका परपेंडिकुलर बन रहा है, बन रहा है ना। चलिए उसके बाद next, charge will be only on outer surface, और चार्ज आपका क्या होगा, सिर्फ और सिर्फ आउटर सरफेस पे होगा। Potential at the surface of conductor and inside will be constant, पता ही है कंडक्टर के इनसाइड आपका कांस्टेंट होगा। तो ये हमारा था क्वेश्चन नंबर 13। 14 नंबर देख लो, कहता है ये 2014 के Exam में पूछा है, इलेक्ट्रोस्टैटिक शील्डिंग, ये एक आपका एमवीवीआई क्वेश्चन है, हिट लिस्टेड क्वेश्चन है, ठीक है। और ये जो 2014 दिख रहे हो ना, ये इसके बाद भी बहुत बार क्वेश्चन पूछता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको भूलिएगा मत। तो क्या कहता है, the phenomena of shielding an object और an individual from electric field और from electric current to place inside a hollow conductor is called electrostatic shielding. This phenomena is based on the fact that electric field inside hollow conductor is zero. ठीक है मेरे प्यारे दोस्त, लास्ट क्वेश्चन नंबर आज के इस वीडियो का, और इसका एप्लीकेशन देख लीजिए। It is safe to sit inside a car to be safe from the thundering. आपका आ, सबसे बड़ा आप देख सकते हो, जब भी अगर आ, आपका आ, बिजली करके ना, तो आप पेड़ के नीचे मत खड़ा रहना, किसी गाड़ी के नीचे रहना, वो आपको ज़्यादा आसानी से जान बचाना, क्योंकि वो इलेक्ट्रोस्टैटिक शील्डिंग का काम करेगा, लेकिन पेड़ आपका डायरेक्ट करंट को ऐसे खींचेगा अपने अंदर। चलिए लास्ट क्वेश्चन नंबर 15 आज के इस वीडियो का कहता है, 15 pointed edges are not left in electric machines, why. जो क्वेश्चन नंबर 15 है, पॉइंटेड एजेस, नुकीलेदार एज आपके किसी भी इलेक्ट्रिक मशीन में नहीं छोड़े जाते हैं, क्यों? तो ऐसा इसलिए मेरे भाई, area of pointed edge is very small, बहुत ही छोटा होता है एरिया पॉइंट एज का, ठीक है, इसलिए सरफेस चार्ज डेंसिटी जो होता है ना, सिग्मा बराबर क्यू बाई ए, किसी भी पॉइंटेड एज का बहुत ही ज़्यादा हो जाता है, ठीक है, चार्ज बहुत ज़्यादा होता है, इसके कारण से इलेक्ट्रिक फील्ड भी आपका क्या होगा, एज पे बहुत ज़्यादा होगा, इसीलिए corona discharge will take place at that point edge, therefore pointed edges are not left electric machine. Corona charge वहाँ पर जो उत्पन्न हो जाता है, कुछ जो कि डैमेज भी कर सकता है, इसके लिए इसे किसी भी आपका मशीन्स में, इलेक्ट्रिक मशीन्स में आपको वहाँ नहीं छोड़ा जाता है इलेक्ट्रिक एजेस पॉइंट्स। तो हमारे प्यारे दोस्त 16 नंबर 15 मैंने बता दिया था, जो 16 देख रहे हो ना, ये 2010 और 2016 में पूछा है, 2018 में भी ये पूछा हुआ है, ठीक है, 2018 में भी पूछा है, 2018 में भी ये पूछा था। Define dielectric strength and relative permittivity, बहुत important Question है। इस चैप्टर की बात करें और ये क्वेश्चन ना हो तो ऐसा कोई बात ही नहीं, बहुत important Question है। डाइइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ क्या होता है, तो कहता है the value of electric field और die for a dielectric medium above which it becomes a conductor वैसा वैल्यू जिसमें कि आपका जो फील्ड है, ठीक है, इलेक्ट्रिक फील्ड है कोई भी डाइइलेक्ट्रिक मीडियम के लिए वो ज़्यादा हो जाए, ठीक है, कंडक्टर का किससे, नॉन कंडक्टर से, that is loses its insulating property, that is called as dielectric strength, ठीक है। कोई doubt? Dielectric of, dielectric strength of air अगर आपसे पूछ दे ऑब्जेक्टिव में तो आप बता देना सिक्सटीन टू टेन का पावर सिक्स। हमारे प्यारे दोस्त क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का सिक्सटीन इसी का दूसरा पार्ट आते हैं, रिलेटिव परमिटिविटी या फिर डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट। ये आपका बहुत बार पूछता है, चाहे ये आपको ऑब्जेक्टिव में पूछ दे हमारे प्यारे दोस्त, चाहे सब्जेक्टिव में पूछ दे, लेकिन पूछता है मेरे प्यारे दोस्त। तो कहता है रिलेटिविटी, रिलेटिव परमिटिविटी, ठीक है, कैसा क्या होता है, the ratio of permittivity of medium, the ratio of permittivity of medium to permittivity of air और vacuum is called relative permittivity. आपका जो रेशियो, ठीक है, permittivity of medium to the permittivity of air या फिर वैक्यूम, ठीक है, वैसा होता है, उस रेशियो को हम लोग बोलते हैं रिलेटिव परमिटिविटी। रिलेटिव परमिटिविटी बराबर परमिटिविटी ऑफ मीडियम बटा परमिटिविटी ऑफ एयर या वैक्यूम। ई आर, ई मतलब इलेक्ट्रिक, ठीक है, और रिलेटिव, रिलेटिव परमिटिविटी का क्या होता है, परमिटिविटी ऑफ मीडियम बटे परमिटिविटी ऑफ एयर या वैक्यूम। कोई डाउट? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आते हैं सेवेंटी नंबर। ये देख रहे हो ना, ये एक important Question है हमारे प्यारे दोस्त, मिस मत कीजिएगा। कहता है can one coulomb charge be given to a sphere of radius one metre. क्या एक कुलम चार्ज, एक कुलम चार्ज दिया जा सकता है sphere of radius one metre? एक मीटर का जो स्फीयर वाला रेडियस होगा उसको एक कुलम चार्ज। तो चलिए कहता क्या है, if Q charge is given to an sphere of radius R, अगर दे दिया जाए क्यू चार्ज आर वाले रेडियस को, तो देखिए electric field at the surface क्या होगा, equals to electric field क्या हो जाएगा, equals to Q four pi epsilon naught, यही नहीं होता है, Q by four pi epsilon naught into R square. यही चीज़ यहाँ भी लिखा हुआ है, देख लो यही चीज़ यहाँ भी लिखा हुआ है। कूलम हम चार्ज हमारा कितना है वन कूलम, आर कितना है वन मीटर। तो जब इसको सॉल्व करते हैं, पुट करेंगे, तो जब चार्ज के जगह सब पुट करोगे तो ये आएगा आपका, और जब इसको वैल्यू को जब आप सॉल्व करोगे ना तो ये आएगा ninety two ten to the power nine volt per, volt per metre, ठीक है। इसी से this electric field is greater, is greater, greater that the dielectric strength of air 6 into 10 to the power 6 volt meter. Hence 1 coulomb charge cannot be given to an sphere of radius 1 meter. इसीलिए देख रहे हो 1 कूलम का तो पॉसिबल है नहीं, नहीं दे सकते। Question number 18, write down unit and dimension of permittivity of free space. बहुत इंपॉर्टेंट है, 2018 में भी पूछा हुआ है, देख लो। परमिटिविटी यूनिट पूछ रहा है, तो यूनिट इसका होता है आपका परमिटिविटी का coulomb square newton inverse metre inverse, ठीक है। चलिए मीटर स्क्वायर इनवर्स, और डायमेंशन आपका यहाँ पर होता है M minus one L minus Q T four और ए स्क्वायर। चलिए क्वेश्चन आते हैं, 90 नंबर शायद स्किप हो गया है, लगता है 90 नंबर स्किप हो गया है। सीधा 20 नंबर क्वेश्चन को हम लोग कवर अप करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 20 कहता है, तो क्वेश्चन नंबर 20 आप देख सकते हो आपके स्क्रीन पर है। 90 नंबर स्किप हो गया, उसके लिए माफ़ कीजिएगा, मैं उसको अगले वीडियो में इसे कवर अप करा दूंगा, ठीक है। तो है 20, ordinary rubber is an, ordinary rubber is an insulator, ठीक है, ordinary rubber is an insulator but rubber tyres और tyres of aircrafts are made by slightly conducting, why. देखिए ये एक बहुत important Question है, बहुत important Question है आपका जो 20 नंबर है।
आवाज नहीं आ रहा है।
ऑर्डिनरी रबर आपका इंसुलेटर होता है, लेकिन जो रबर टायर्स होता है ना, ठीक है, एयरक्राफ्ट का, वो स्लाइटली कंडक्टिंग बनाया जाता है, ऐसा क्यों? और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बता दे रहा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट है। कहता है ordinary rubber is an insulator but rubber tyres of aircraft are made slightly conducting, इसलिए बनाया जाता है क्यों? So that charge generated due to friction. बताइए कि ऑर्डिनरी जो अगर बनेगा फ्रिक्शन होता है, फ्रिक्शन तो एकदम मौजूद है, टायर में तो फ्रिक्शन होना ही है। Friction between tyre and track goes to earth and the aircraft is safe from any mishap. कोई भी ऐसे अगर ख-, दुर्घटना होता है तो उससे बचने के लिए ऐसे ऐसा किया था कि इंसुलेटिंग बना दिया जाता है। तो लास्ट क्वेश्चन 20 नंबर देख लीजिए, अ, ये भी आपका बहुत important Question है, खैर इसको तो अगले वीडियो में पर है, ध्यान से देखिएगा। Vehicles carrying inflammable materials usually have metallic ropes touching the ground during the motion. Why? एक important Question है, जब आप एनसीईआरटी का बुक उठाओगे ना तो इसमें ये क्वेश्चन लिखा हुआ है, एक बहुत ही important Question है, मोस्ट important Question है, बहुत बार Exam में पूछता है, ठीक है। ऐसा क्यों होता है कि जो भी व्हीकल्स होता है ना, भारी भारी व्हीकल्स हो गए, ठीक है, उसमें जो आपका पेट्रोल डीजल वगैरह जो उसमें ऐसे, अ, कैरी करते हैं, मेटेलिक रोप होता है, ठीक है, उसमें जो कि देखना हमेशा वो ज़मीन से सटा और लटका रहेगा मोशन के दौरान, जब भी चलेगा ना तब। बहुत important Question है, ऐसा क्यों होता है? तो देख मेरे भाई, ऐसा इसलिए होता है ना, इसके रीजन देखो, देखो vehicles carrying inflammable materials usually have metallic ropes touching the ground, यहाँ तक तो क्वेश्चन हो गया। ऐसा इसलिए so that the charge generated due to the friction between the air and the vehicle goes to the earth, otherwise be hazardous to inflammable materials. देखो जो फ्रिक्शन होता है, हेवी मटेरियल्स है तो रोड या एयर या व्हीकल के टायर में तो भाई फ्रिक्शन होना तय है, तो उस फ्रिक्शन के कारण जो चार्ज उसमें जनरेट होगा वो अगर कोई मेटल कैरिंग कंडक्टर ना हो जो कि ज़मीन में पहुंचा दे अर्थ में, तो अगर वैसा नहीं होगा तो देखना कि हैजार्डस मतलब कि आग भी लग सकता है, बहुत ज़्यादा विस्फोट भी हो सकता है, इसी कारण से उसमें लटकाया जाता है। तो यही रीज़न था। प्यारे दोस्त क्वेश्चन नंबर 22 क्या कहता है, ध्यान से देखना।
When electric current is allowed to flow through high potential wires, the bird sitting on the wires flies. Why? जब ऐसे इलेक्ट्रिक करंट बहुत ज़्यादा हाई उसमें ऐसे फ्लो करा दिया जाता है, जानते हो कि बर्ड्स वगैरह का पैर में ऐसे उनका जो सेंसिटिविटी होता है, उनका जो ब्लड वगैरह होता है तो फ्लो होता नहीं ज़्यादा, तो इसके तहत वो ऐसे नंगे तारों पर भी बैठ जाते हैं तो उन्हें शॉर्ट लगता बहुत ही कम है। लेकिन हाँ, जब ऐसे वोल्टेज बढ़ा दिया जा रहा है तब आखिर क्यों ऐसे प-, पक्षियाँ उड़ जा रहे हैं? तो आंसर देखिए, When electric current is allowed to the flow through the high potential wire, then the similar charge induced in the feather of the birds. Similar charge तो उसमें जाएगा ही, लेकिन similar charge repel each other, that is why feathers get extended and the birds flies. ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर आते हैं हम लोग अब 23 की तरफ। In any, sorry, in rainy season bamboo stick umbrellas are used instead of metal stick umbrellas. Why? बरसात के मौसम में भाई मेरे कहता है लोग कि ऐसे जो बैम्बू से, जो बांस का पेड़ होता है ना, बांस का, बांस का, बांस का पेड़, पेड़ का छड़ी से जो उसका जो छाता बने तो उसका आप ऐसे यूज़ करो, मेटल स्टिक को अवॉइड करो। ऐसा क्यों? तो ऐसा इसलिए नहीं रे भाई कि जो बैम्बू स्टिक है ना वो लाइटनिंग को क्या करेगा, अट्रैक्ट नहीं करेगा। लेकिन हाँ, मेटल स्टिक रहेगा ना, मेटल वगैरह जो नॉर्मल छाता तो वो ऐसे लाइटनिंग को अट्रैक्ट करेगा। लेकिन इसलिए कहते हैं कि अगर हैवी बरसात और लाइटनिंग हो रहा है ना तो उसमें छाता लेके बाहर मत निकलना, ठीक है। तो देखिए उसी का आंसर है wood is insulator of electricity. पता है कि लकड़ी क्या होता है, इंसुलेटर होता है, बैम्बू भी एक आपका लकड़ी है। Hence to save oneself from lightning, इसीलिए, अ, लाइटनिंग से खुद को बचाने के लिए आपको बैम्बू स्टिक अम्ब्रेलाज यूज करना चाहिए instead of metal stick umbrellas. कोई डाउट? चलिए क्वेश्चन नंबर आते हैं 24 की तरफ। क्या था, क्या है, ध्यान से देखना, ये क्या है आपका, देखिए तो एक स्फेरिकल सेल है, कहा क्या, if Q charge given to an spherical shell, Q charge है स्फेरिकल सेल को दे दिया गया Q charge, then show that it will distributed it on outer outer surface. तो आपको इसको शो, शो करना है, तो चलिए शो करते हैं। ये हमारा एक हो गया क्या, स्फेरिकल सरफेस ए बी सी, ठीक है, जिसमें कि चार्ज है प्लस क्यू। तो देखिए जो प्लस क्यू चार्ज है वो हम लोग स्फेरिकल सेल को दे दिए, तो ए बी सी तो हमारा क्लोज गॉसियन सरफेस बन गया। गॉसियन थ्योरम से हम लोग जानते हैं कि phi, D phi equals to Q into one by epsilon naught. तो हम लोग को टोटल चार्ज, जो उसमें कि टोटल चार्ज आपका इंक्लोज होता है, ये हम लोग को पता है। जब इसको सॉल्व करोगे ना मेरे भाई, गॉसियन सरफेस को जब सॉल्व करोगे तो फाइनली आपका आंसर आएगा E equals to phi D into A Q by epsilon naught, जिसमें कि हम लोग जानते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड किसी भी कंडक्टर के अंदर जा, डालोगे, इसमें पुट करोगे तो जीरो होता है, इसीलिए यहाँ पर जीरो आया। जब ये जीरो आ गया तो इसीलिए कोई भी चार्ज अगर आप कंडक्टर के अंदर डालोगे, कोई भी चार्ज उस पर ऊपर आने वाला नहीं है, क्योंकि पता है कंडक्टर के अंदर का इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होता है, जीरो। तो यही था आंसर। क्वेश्चन नंबर 25 लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, 2010 में पूछा हुआ important Question है।
State and explain the superposition principle of electric fields. ये 2010 में पूछा, 2012 में पूछा, बहुत बार ये क्वेश्चन पूछता है मेरे भाई, important Question में से एक है। इलेक्ट्रिक फील्ड यानी कि एक्सप्लेन करना आपको सुपरपोजिशन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड। तो देख सकते हो electric field at a point due to number of charges equal to vector sum of the electric fields produced by these charges individually. देखिए इलेक्ट्रिक फील्ड, अ, जो पॉइंट चार्ज के द्वारा जो है क्रिएट होता है वो इक्वल होता है वेक्टर सम का, जो इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस होगा किसके द्वारा, तो इंडिपेंडेंट चार्ज के द्वारा। तो इलेक्ट्रिक फील्ड ई वन बराबर E one plus E two plus E three dot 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 E N, सारे को ऐड कर दीजिए। तो यही चीज़ आपको जब एक्स-, अ, अ, लिखोगे तो आपका कहलाएगा क्या, प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन। लोग अब 26 के तरफ तो कहता क्या है, क्या ना neutral body produce electric field exemplify. क्या न्यूट्रल बॉडी, न्यूट्रल, अब न्यूट्रल का मतलब तो पता ही है भाई, ना तो उसमें निगेटिव चार्ज है और ना ही उस पर पॉजिटिव चार्ज है। तो क्या न्यूट्रल बॉडी जिस पे कि कुछ भी नहीं हो, क्या उस पे कोई पॉसिबल है कि वो ऐसे चार्ज को प्रोड्यूस कर सके? उसको आप एग्जाम्पल के साथ बताइए। यस, तो इसका आंसर होगा yes, a neutral body can produce electric field. Neutral body जो होगा वो इलेक्ट्रिक फील्ड को प्रोड्यूस कर सकता है। एग्जाम्पल के तौर पर electric dipole consist of two equal and opposite charges. जानते होंगे इक्वल, अ, जो आपका इलेक्ट्रिक डायपोल होता है ना, दो है सही, इक्वल एंड अपोजिट चार्जेस को क्या करता है, कंटेन करता है। तो इसीलिए equal and opposite charge, equal कहने का मतलब अगर प्लस वन ले रहा है तो उधर माइनस वन ले रहा है, तो देख भाई प्लस माइनस माइनस यानी कि खत्म, चार्ज तो हो गया जीरो, लेकिन ये पोजेस तो कर रहा है ना, इसलिए कहा कि आपका ये प्रूफ होता है कि न्यूट्रल बॉडी पे चार्ज होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड को प्रोड्यूस कर सकता है, और इसका एग्जाम्पल है इलेक्ट्रिक डायपोल। कोई दिक्कत? चलिए हमारे प्यारे दोस्त क्वेश्चन नंबर 27, what is SI unit of electric dipole moment. एक important Question है, देख सकते हो 2014 2015 में लगातार पूछा है, ठीक है, और काफ़ी 2-4 साल हो गया नहीं पूछा है, लेकिन हाँ चांसेस है 2023 में आपसे पूछ सकता है। इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट हम लोग को पता है, इलेक्ट्रिक डायपोल पी से हम लोग इंडिकेट करते हैं, उसका होता है क्यू इंटू टू एल, यानी कि चार्ज इंटू डिस्टेंस, और उसके बाद कूलम मीटर, सेंटीमीटर में लिखो या फिर मीटर में। तो एसआई यूनिट जो हमारा होता है इलेक्ट्रिक डायपोल का वो होता है कूलम्ब मीटर। क्या होता है? कूलम्ब मीटर। चलिए क्वेश्चन नंबर 28 कहता है an electric dipole is placed in uniform electric field, show that it will not execute translatory motion. M V V I है, एम वी वी आई है, मिस मत कीजिएगा। एक इलेक्ट्रिक डायपोल देख सकते हो, माइनस चार्ज इधर प्लस चार्ज, इलेक्ट्रिक डायपोल रखा हुआ है इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस में, ठीक है। तो आपको बताना है कि एग्जीक्यूट करेगा ट्रांसलेटरी मोशन या नहीं। तो देख मेरे भाई, इलेक्ट्रिक डायपोल हमारा कहाँ रखा हुआ है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड ई में। फोर्स क्या है, force in minus Q charge. देखिए एफ वन पे क्या हो जाएगा हमारा, यहाँ एफ वन देखिए तो यहाँ एफ वन है ना और ये एफ टू है। तो देख मेरे भाई एफ वन का लग रहा है डायरेक्शन, देखो इस साइड में फोर्स लगा रहा है, इस साइड में, एफ टू का इस साइड में, ठीक है। तो यहाँ चलिए आते हैं हम लोग अपने क्वेश्चन पे। कहता है एफ वन हमारा क्यू ई अपोजिट डायरेक्शन में होगा ई के। देखिए ई हमारा इस साइड में, इलेक्ट्रिक फील्ड हमारा इस साइड में है, इलेक्ट्रिक फील्ड हमारा इस साइड में है, तो एफ वन हमारा उसके अपोजिट है। तो देखिए वही चीज़ यहाँ पर लिखा हुआ है, ये समझ गए, ठीक है, प्लस क्यू चार्ज पे। और एफ टू हमारा भी अपोजिट डायरेक्शन में क्योंकि ये माइनस में है। चलिए नेक्स्ट, तो टोटल नेट आपका क्या हो जाएगा, बता चुके हैं दोनों का अपोजिट डायरेक्शन, इसके कारण से जीरो, तो इसीलिए आपका डायपोल आपका क्या करेगा, एग्जीक्यूट नहीं करेगा। क्वेश्चन नंबर 29 ध्यान से देखिएगा। How does the electric field due to an electric dipole change with distance? कैसे इलेक्ट्रिक फील्ड जो है ना वो आपका इलेक्ट्रिक डायपोल के द्वारा चेंज कर लेता है अपना डिस्टेंस को। Electric field due to an electric dipole in an axial position, ठीक है, एक्सियल पोजीशन का हम लोग को पता है, ई एक्सियल हमारा होता है two pi E four by epsilon और आर क्यू। ई एक्सियल पे हमारा जब निकलेगा तो A A by one, A one by R cube, ठीक है। Electric field due to an electric dipole in equatorial position, equatorial position में निकालना है तो इक्विपोटेंशियल सरफेस का हम लोग को पता है कि P by four pi epsilon naught R cube होता है। इसी तरीके से इक्विपोटेंशियल सरफेस का निकालें तो दोनों इक्वेशन हमारे पास आ गया। तो जब दोनों इक्वेशन को सॉल्व करें तो आता है final E into A by A1 by R cube. Hence electric field due to an electric dipole is indirectly proportional to the cube of the distance. Electric dipole आपका किसका होता है इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल, तो क्यूब ऑफ डिस्टेंस। कोई दिक्कत? क्वेश्चन नंबर 30 देखिएगा। In which direction will a dipole rotate in an electric field? बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको वीवीआई टिक कर लीजिएगा, बहुत important Question में से एक है। किस डायरेक्शन में, किस डायरेक्शन में आपका जो डायपोल है वो रोटेट करेगा इलेक्ट्रिक फील्ड में? तो हमारे प्यारे दोस्त इलेक्ट्रिक डायपोल जो है ना वो रोटेट करेगा किस चीज़ पे, देखिए, so that the smaller angle between P यानी कि electric dipole moment and electric field decreases when angle between P and E will be zero, it will stop its rotation. तो जब जीरो हो जाएगा ना तो अपना रोटेशन क्या करेगा, रोक देगा। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर 30। इसके बाद का जो हमारे क्वेश्चन चलने वाले हैं प्यारे दोस्त 31 से लेकर के 35 तक में, सॉरी 31 ही क्वेश्चन है तो 31 भी देख ही लीजिए, क्या इसको भी छोड़ना, फिर ऐसे लास्ट क्लास ख़त्म कर लेते हैं इसको। तो नहीं, सारे के सारे अलग अलग क्वेश्चन है, वो मिक्स हो गए तो नहीं है, दो ही दो वीडियो, एक वीडियो इसका और आएगा, 31 में ही आपके दो क्वेश्चंस बनने वाले हैं तो एक वीडियो इसको और आएगा, ठीक है। थोड़ा सा मिसप्रिंट है तो इसका ऐसे दोबारा से आपका आएगा। तो चलिए हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में, आशा करते हैं कि यहाँ तक में कोई दिक्कत ना हो। अगर कोई डाउट हो ना तो नीचे कमेंट करके पूछ लेना, टेलीग्राम पे भी ऐसे हमें पूछ सकते हो, इंस्टाग्राम पे भी Educational Bugs.
तो यारो आपने जो भी Physics का जो क्लास किया उसमें मोस्ट प्रोबेबली जितने भी क्वेश्चन थे वो सिर्फ और सिर्फ चैप्टर 1 से इंक्लूडेड थे, लेकिन Biology में ऐसा नहीं है, ये पूरे बुक से आपका सिलेक्टेड क्वेश्चंस है, ठीक है। Physics का एक और वीडियो आने वाला है जो कि मैंने आपको उसका हिंट दे रखा है। अभी जो चलेंगे Biology की तरफ, जो 500 प्लस सब्जेक्टिव क्वेश्चन का टारगेट है उसको, और यकीन करो ये पूरे बुक का निचोड़ क्वेश्चन इस आपको मिलने वाला है, जिसमें कि 95% आपका पक्का है। तो केमिस्ट्री से पहले हम लोग Biology का बात किए थे, तो अभी चलेंगे Biology की तरफ। पहला क्वेश्चन से स्टार्ट नहीं करेंगे, सीधा क्वेश्चन नंबर 2 आपके स्क्रीन पर आने वाला है, ठीक है। पहला क्वेश्चन आपका व्हाट इज सीमेन था, उसको मैंने ऐसे हटा दिया क्योंकि वो उतना इंपॉर्टेंट था नहीं। तो बहरहाल अगर आपको ज़रूरी लगे तो आप पहला क्वेश्चन आप लिख लेना व्हाट इज सीमेन है। तो ये हमारा जो Biology का सेशन होगा 1 घंटे के आसपास का चलेगा। तो फिर से कुर्सी की पेटी बांध लीजिए और Biology का क्लास करने के लिए तैयार रहिएगा। इसके बाद मोस्ट प्रोबेबली आपका केमिस्ट्री तुरंत चलने वाला है। तो चलिए करते हैं पहला क्वेश्चन से स्टार्ट, जो कि पहला क्वेश्चन तो नहीं दूसरा होगा। तो आपके स्क्रीन पर है दूसरा क्वेश्चन, ध्यान से देखिएगा और पूरा देखिएगा, समझिएगा।
Hormones that control the growth, maintenance and function of duct system, ठीक है, सबका। तो देखिए testosterone promote the growth, maintenance and function of duct system, ठीक है, accessory gland and penis. Testosterone promote करता है किसको? ग्रोथ और मेंटेनेंस के फंक्शन को कौन, अ, मेंटेन करता है? तो testosterone, testosterone. Next FSH regulates the growth of maintenance and function of seminiferous tubulus. Seminiferous tubulus को कौन? तो FSH. Next luteinizing hormone, LH hormone regulates the growth and maintenance of function of Leydig cells. तो ये समझ गए, ये सारे के सारे के ग्रोथ और फंक्शन को कौन मेंटेन कर रहा था, तो मैंने बता दिया। क्वेश्चन नंबर मेरे प्यारे दोस्त 3 number, mention the functions of fallopian tubes, uterus and vagina. इसका भी मैंने वीडियो पार्ट 2 में ऐसे कवर अप किया था, मैंने बताया था कि बहुत important Question है, दोबारा से इसको ऐसे डिस्कस करेंगे तो फिर से कर रहे हैं। ये 5 नंबर में और 3 नंबर में दोनों में, सॉरी 2 नंबर में दोनों में आपसे पूछ सकता है। फैलोपियन ट्यूब का आपको फंक्शन पूछ रहा है, यूट्रस का फंक्शन पूछ रहा है और वेजाइना का। तो देखिए फैलोपियन ट्यूब का function, this conduct the ovum toward the uterus and ovum may be fertilized by sperm in it. ठीक है, ये जो है ओवम को कंडक्ट करता है और जब इसमें ओवम में जब स्पर्म आएगा तो उसको फर्टिलाइजेशन का भी काम कराने में इसमें मदद करता है। नेक्स्ट यूट्रस, देखिए यूट्रस का काम क्या होता है, द फर्टिलाइज ओवम, जो हमारा यहाँ पर क्या इसमें जो फैलोपियन ट्यूब में हमारा जो फर्टिलाइज हुआ ओवम, तो वो फर्टिलाइज होने के बाद जो ब्लास्टोसाइट स्टेज है ना, gets implanted on the wall of the uterus. जो इम्प्लांट हो जाता है ब्लास्टोसाइट्स, वो आपका ऐसे यूट्रस पे ऐसे इन्वॉल्व हो जाता है और develops into the growing foetus during the pregnancy. Pregnancy के दौरान फोटस भी इसी में बनता है, तो यूट्रस, यूट्रस का काम होता है। नेक्स्ट वेजाइना, अब इसका भी मैंने बता दिया था, वेजाइना ओनली फॉर सेक्स के लिए, जिसमें कि आपका सीमेन को कंडक्ट कराता है ताकि ऐसे आगे का प्रेगनेंसी प्रक्रिया आगे हो सके। तो देखिए vagina, it receive the semen from the male during mating. जब ऐसे रिप्रोडक्शन होता है, मेल फीमेल का मेटिंग होता है, तो उसके दौरान ये ऐसे, अ, सीमन को ऐसे कंडक्ट कराने में करता है और चाइल्ड बर्थ के दौरान भी ऐसे ये कन्वे करता है चाइल्ड को आउट साइड आने के लिए, बाहर आने के लिए वेजाइना से ही बाहर निकलते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ कहता है write down the major components of testis.
टेस्टिस के मेजर कंपोनेंट्स का आपको लिखना है। देखिए अगर Biology का क्वेश्चन एकदम हिंदी में देंगे तो बोलेंगे सर आप क्या एकदम वल्गर तरीके से पढ़ा रहे हैं, आप यही बोलोगे। चलिए खैर हिंदी इंग्लिश दोनों में आपका इसका PDF आप चाहोगे तो मिल जाएगा, आपको कोई दिक्कत नहीं है, हिंदी इंग्लिश दोनों में ही PDF अवेलेबल है। Write down the major components of testis. कहता है देखिए in adult males, adult male जो होते हैं 14 इयर्स के बाद का, इस testis is a small structure, छोटे छोटे स्ट्रक्चर होता है। इस testis is a compound of tubular gland and remains packed with numerous highly coiled tubules, ठीक है। The testis remains suspended in a skinny sac like pouch called scrotum. जो हमारा टेस्टिस होता है मेल का, वो स्क्रोटम जैसे सेल में क्या होता है, पैक होता है, उसका नाम स्क्रोटम बोलिए या स्क्रोटल सैक्स बोलिए, ठीक है। Scrotum acts as the thermoregulator to keep the testicular temperature 2 degree lower than the body temperature. देखिए बॉडी टेम्परेचर के हिसाब से 2 डिग्री को ठंडा रखने में वो काम करता है। The scrotum is divided internally into the right and the left scrotum sacs by muscular partitions. The spectrum scroti, a scalar like raft marks the lining spectrum septum. आगे इसी में इंग्यूनल पासेज, जो कि आपका सीमेन वगैरह पास करने में जो मदद करता है, और inguinal canals in the passage through which the testis descended down in the scrotal sac, जो स्क्रोटल सैक्स वो कनेक्टेड होता है। इस testis is held in position in scrotum by a small thick fibrous cord and the gubernaculum and the spermatic cord, ये सबसे ये कनेक्टेड रहता है। Each testis is surrounded by the distinct coast cords. देखिए किस किस से, तो सुनिका वेजिनाली, वेजिनालिस, सुनिका, ये सबसे क्या होता है, tunica albuginea and the tunica vasculosa, vasculosa, ठीक है, इन सभी से वो कवर अप होता है, ढका हुआ होता है। इस seminiferous tubulus is lined by a single layer of germinal epithelium which give rise to spermatozoa, जो कि ऐसे स्पर्मेटोजोआ को क्या करता है, बर्थ करने में, जन्म करने में, यानी कि स्पर्मेटोजोआ को फॉर्मेशन में मदद करता है। और यही चीज़ release into the hymen of the tubule, और ट्यूब जो आपका ह्यूमन का पेनिस का ट्यूबुल होता है उसमें इसको रिलीज किया जाता है। उसके बाद इससे फिर अगर मेटिंग होता है तो वहीं से फिर आपका एक्टिवेट होकर के, अ, फीमेल के वजाइना में इंटर करता है। तो यही था हमारा क्या, और ये 5 नंबर में पूछेगा आपसे, 1 नंबर 2 नंबर में नहीं पूछेगा। मेजर कंपोनेंट्स ऑफ टेस्टिस 5 नंबर में पूछेगा, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 5 की तरफ, what is triple function, underline कर लीजिएगा, ये एक एम वी वी आई क्वेश्चन है। ट्रिपल फंक्शन एक एम वी वी आई फंक्शन है, एम वी वी आई क्वेश्चन है, ठीक है। तो कहता है the fusion of male gamete N with secondary nucleus 2N to produce primary pro, produce primary endosperm nucleus 3N is known as a triple fusion. Triplet fusion भी आप इसको बोल सकते हो। जब मेल गैमेट एन दो टू एन के साथ इसे मिलेगा और प्रोड्यूस करेगा प्राइमरी, अ, एंडोस्पर्म को, या ये प्रोड्यूस को काट दीजिएगा प्राइमरी एंडोस्पर्म को, तो जो थ्री एन के साथ जो बनेगा, थ्री एन जो प्रोड्यूस होगा वही कहलाएगा आपका ट्रिपल फ्यूजन। तो मेरे प्यारे
क्वेश्चन नंबर 6 आपका एक VVI question है, 6 आपका एक VVI question है, 6 आपका एक VVI question है, इसको
अंडरलाइन कर लीजिएगा। कहता है what is conjugation, what is conjugation, conjugation क्या होता है? तो देख मेरे भाई, जो कंजुगेशन है this is a mode of sexual reproduction, ये एक आपका मोड है किस चीज़ का, तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का। Some acellular protist animals exhibit sexual reproduction by forming male and female gamete nuclei. कुछ जो आपका एसेसुलर प्रोटिस्ट एनिमल्स होते हैं ना एक्सिब्यूल टाइप के, तो वो आपका, आपका क्या करते हैं, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करते हैं, क्या फॉर्म करके मेल और फीमेल गैमेट्स का न्यूक्लाई का, ठीक है। ये आपका मोड ऑफ रिप्रोडक्शन है। उसके बाद जिसमें होता क्या है, which they exchange through temporary cytoplasmic bridge, जो कि आपका टेम्पररी साइटोप्लाज्मिक ब्रिज से एक्सचेंज करता है। लेटर साइटोप्लाज्मिक ब्रिज डिसअपियर्स, उसके बाद क्या होता है कि साइटोप्लाज्मिक जो ब्रिज होता है वो क्या होता है, वो डिसअपियर होता है। उसके बाद जो गैमेट न्यूक्लियस है ये वन इंडिविजुअल का वो फ्यूज कर जाएगा, ठीक है, अदर के साथ, जो आपको बनाता है जाइगोट न्यूक्लियाई, ठीक है। तो यही था हमारा क्या, कंजुगेशन। तो कंजुगेशन एक तरह का मोड ऑफ रिप्रोडक्शन है, याद रखें। क्वेश्चन नंबर सेवन, ये आपका एम बी बी आई है, बहुत बार ये क्वेश्चन पूछता है, रट्टा मारने की जरूरत है। पाँच नंबर और दो नंबर, दो नंबर में इसका बहुत कम चांसेस होते हैं, लेकिन पाँच नंबर में इसका चांसेस बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि पूरा इसको देख लेना, बहुत important Question है, बी बी आई है। What is menstrual cycle, menstrual cycle क्या होता है? Write down the hormonal control over the menstrual cycle. और आपको हार्मोनल कंट्रोल क्या लिखना है, हार्मोनल कंट्रोल मेंस्ट्रुअल साइकिल का, ठीक है। देखिए मेरे भाई, जो मेंस्ट्रुअल साइकिल है ये स्टार्ट होता है आपका कितना, ट्वेल्व टू फिफ्टीन ईयर्स के, किसके अंदर, तो फीमेल के अंदर, ठीक है। Menstrual cycle starts between twelve to fifteen years and continues till about forty to fifty years, किसमें, तो फीमेल्स में। अगर एवरेज मेंस्ट्रुअल साइकिल की बात करें तो ट्वेंटी एट डेज का होता है, जिसमें क्या होता है कि कुछ समय के बाद after which some blood and other products of the disintegration of uterine mucosa, ठीक है, जो कि आपको इंडोमेट्रियम होता है, जिसको कि आप बाई वेस्ट, वेस्ट प्रोडक्ट जिसको बोल सकते हो आपके फीमेल बॉडी के अंदर, वो किसके तौर पर, तो इन फॉर्म ऑफ ब्लड, ठीक है, ब्लड के तौर पर आपका डिस्चार्ज हो जाता है, फीमेल के वजाइना से from uterus as menstrual bleeding, जिसको कि मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग हम लोग बोलते हैं, और इसी प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं मेंस्ट्रुएशन, इसी को हम लोग बोलते हैं मेंस्ट्रुएशन। कोई डाउट? इस दौरान में क्या होता है ना, इस पीरियड में the female reproductive system shows regular cycle change, इसमें कुछ साइकिल चेंज होता है, आपको पता ही है, और इसी साइकिल को हम लोग कहते हैं मेंस्ट्रुअल साइकिल। तो आप पहले मेंस्ट्रुएशन समझ गए और फिर मेंस्ट्रुअल साइकिल। कोई डाउट हो तो कमेंट करके नीचे पूछ लीजिएगा। आगे फिर देखिएगा हार्मोनल कंट्रोल हमको इसमें बोला गया था। जो हार्मोनल कंट्रोल होता है मेंस्ट्रुअल साइकिल में वो होता है इस्ट्रोजन, इस्ट्रोजन याद रखिएगा, इस्ट्रोजन, इस्ट्रोजन, ठीक है। Oestrogen plays a role in the menstrual cycle, जो आपका कंट्रोल का होता है वो इस्ट्रोजन का काम करता है। As the menstruation ceases
जैसे कि मेंस्ट्रुएशन सीज होता है, ओवरियन फॉलिकल सिक्रेट्स ईस्ट्रोजेंस, जो ओवरियन ओवरी जो होता है ना, फॉलिकल ओवरी जिसमें कि एग वगैरह होता है, तो वो आपको ऐसे ईस्ट्रोजन नामक एक आपको एंजाइम जिसको आप बोल सकते हो कि केमिकल, वो भी आप इसको समझ सकते हो, वो रिलीज करता है, जो कि फॉर्मेशन करता है thick endometrium and more richly supplied with blood vessels endometrium glands. आपका ब्लड वगैरह भी हो सकता है इसमें कह सकते हैं। A rising level of F H, F S H stimulates the growth of ovarian follicle and formation of estrogens. ये जितना ज़्यादा आपका जो मोस्ट इमीडिएट इफेक्ट होगा एफ एस एच का, मैं आपका maturation of existing of late primary और सेकेंडरी फॉलिकल उतना ही ज़्यादा काम करेगा। ठीक है हमारे प्यारे दोस्त, यही था हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन। ध्यान से देखिएगा कि आखिर ये क्या था, मेंस्ट्रुअल साइकिल क्या होता है, हार्मोनल कंट्रोल क्या होता है मेंस्ट्रुअल साइकिल का। क्वेश्चन नंबर एट क्या कहते हैं, ध्यान से देखिए। List various birth control measures. Birth control में आप क्या क्या यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहला नॉर्मल आप सुने होंगे तो कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स भी आता है, ये सारी चीज़ें, ठीक है। ज़्यादातर ये गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड वगैरह यूज़ कर लेते हैं और कभी वो ऐसे प्रोटेक्शन यूज़ नहीं करते, तो वो लोग ऐसे आई पिल वगैरह का नॉर्मली यूज़ करते हैं, ये सब सुने होंगे। तो देखिए बर्थ कंट्रोल में आप ऐसे कॉन्ट्रासेप्टिव का यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि आप कॉन्डम हो गया, डायफ्राम हो गया, सर्विकल कैप हो गया, आई यू डी एस हो गया, ओरल पिल्स भी हो गया, वेजाइनल टैबलेट्स हो गया, जेलीज हो गया, पेस्ट हो गया, क्रीम्स हो गया, ये सारे चीज़ आपका क्या होता है, कॉन्ट्रासेप्टिक्स में आपका यूज़ होता है बर्थ कंट्रोल में। उसके बाद आपका सर्जिकल ऑपरेशन में आपका नेमली है वैस्कोटोमी एंड ट्यूबल लाइगेशन, और लास्ट जो होता है वो एबॉर्शन, जो कि थ्री मंथ फोर मंथ के बाद आपको करना पड़ता है अगर नहीं होता है नॉर्मली तो। तो यही था हमारा किसी से रिलेटेड, तो वेरियस बर्थ कंट्रोल मेजर्स। आगे कहता है write short note on R C H programmes. R C H programmes पर शॉर्ट नोट लिखिए। आर सी एच बहुत ही important Question है भाई मेरे, भूल से भी इसको स्किप मत कीजिएगा। तो आर सी एच आपका reproductive and child health care programmes है। आर सी एच आपका क्या है, reproductive and child health care programmes. R C H का फुल फॉर्म है reproductive child health care programmes, ठीक है। ये प्रोग्राम्स क्या करते हैं ना, आपको हेल्थ सेंटर प्रोवाइड करते हैं। किसको किसको क्या कहते हैं, देखिएगा ध्यान से, ध्यान से देखिएगा, कहता क्या है, necessary information guidance help to the mothers before and after delivery so that they can properly look after themselves and the infants. ये जो आरसीएच है, ये जो फीमेल जो मदर बनती हैं उनको ये नेसेसरी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कराते हैं, गाइडेंस प्रोवाइड कराते हैं, ठीक है। बेबी से पहले और बेबी के जन्म के बाद तक का सब कुछ प्रॉपर गाइडेंस, ताकि जच्चा बच्चा इसको बोलते हैं ना कि दोनों सेहतमंद रहे, उसके लिए ऐसे कराने का काम करते हैं आरसीएच, ठीक है। दूसरा है ये इंश्योर कराता है safe delivery, ensure safe delivery and post postnatal care, ये सेफ डिलीवरी और केयर वगैरह को भी ऐसे कराते हैं। तीसरा प्रोवाइड कराते हैं immunization of the infants and prophylaxis against anaemia and vitamin deficiency, जो होता है बच्चों में डिफिशियंसी वगैरह था, उन सभी के खिलाफ ये इम्यूनाइजेशन वैक्सीन वगैरह, पोलियो का दवा वगैरह का सब कुछ का ये काम करने में मदद करते हैं आरसीएच। ये मिल्क वगैरह भी ऐसे
अरेंज मिल्क फीडिंग प्रोग्राम्स भी ऐसे करवाते हैं, ये ट्रेनिंग भी देते हैं मिडवाइफ्स को, एजुकेट भी करते हैं फर्टाइल कपल्स को किस चीज़ के बारे में, बेनिफिट्स ऑफ स्मॉल फैमिली, ज़्यादा बच्चा, बच्चा वही चीज़ के बारे में सब कुछ ऐसे ये आपको क्या कराते हैं, इन्फॉर्म कराते हैं और अवगत भी कराते हैं। तो यही था हमारा क्वेश्चन नंबर 9 कि आरसीएच का क्या-क्या आपका प्रोग्राम का है शॉर्ट नोट। तो इतना लिखोगे आपको पूरा मार्क्स मिल जाएगा। लास्ट आज के इस वीडियो का जो हमारा क्वेश्चन है 10 नंबर, एक VVI question में से एक है, how do oral pills help in birth control. ऊपर आपने एक ओरल पिल्स का नाम मैंने बताया था, आई पिल वगैरह, तो वो कैसे ऐसे बर्थ कंट्रोल को क्या करता है, कंट्रोल करता है, वो चीज़ आपको बताना है। Name some commonly used oral pills, और उसके बाद ओरल पिल्स का कॉमनली जो यूज़ होता है, जो जो यूज़ होता है वो भी आपको बताना है। तो देखिए oral pills are a combination of progestins and estrogen. Oral pills किसका कॉम्बिनेशन होता है, प्रोजेस्टीन्स और एस्ट्रोजन का। They inhibit ovulation and implantation, ये ओवुलेशन और इम्प्लांटेशन में क्या करता है, मदद करता है। These alter the quality of cervical mucus to prevent और रिटार्ड द एंट्री ऑफ स्पर्म्स। ये जो स्पर्म जो इवेल्युएट होता है, मेल का स्पर्म फीमेल में जब जाता है तो वो उसको रोकने का काम करता है, ठीक है, जो आपका, और विद इन 48 आवर्स के अंदर में अगर इसको ऐसा कंज्यूम किए तो आपका जो, अ, फीमेल वगैरह का जो प्रेगनेंसी होता है वो कंट्रोल हो जाता है, तो ये उसका काम करता है। कंबाइंड पिल, और जो कॉमनली, कॉमनली यूज आपका जो पिल होता है ना वो होता है कंबाइंड पिल, माला डी और सहेली, ये दो आप नाम सुने होंगे जो कि आई पिल के अंतर्गत आता है।
Next question number, question number 11 कहता है name two techniques for determining the condition of foetus. Foetus का डिटरमाइन करने के लिए दो टेक्निक का नाम बोलिए, ठीक है। और ये यकीन करो जब आप लोग ऐसे शादी वगैरह करोगे तो जब आप लोग का ऐसे बेबी वगैरह आने वाला होगा ना, तब उस टाइम ये सब आपको बहुत ज़्यादा ऐसे काम आएगा, काफ़ी ज़्यादा ऐसे आपको ऐसे समझ में अगर याद रहा तो आप लोग सोचोगे अरे भाई ये तो मैंने जाँच पढ़ा था, इस दौरान बताया गया था। तो चलिए फोटस को ऐसे जाँच करने के लिए कौन सा दो आपको टेक्निक है, तो देखिए दो टेक्निक है आपका। पहला टेक्निक है क्रोनिक वाइलस सैम्पलिंग, ठीक है, सी वी एस। सी वी एस आपका पहला होता है। क्या होता है ना कि foetus cells are sucked into a catheter pass through the cervix without injuring the foetus. ये क्या करता है आपका ऐसे जो फोटल सेल्स है ना उसको, अ, जो कैथर का है वो सर्विक्स से पास कराता है बिना किसी इंजरी के फोटस को। This provide a mass of rapidly dividing fetal cells for detection of any chromosomal disorder. और ये बे, अ, बेबी नॉर्मल है या फिर उसमें कोई बीमारी है या एबनॉर्मल है, तो ये सारी चीज़ों को पता इसी चीज़ में चलता है आपका सी वी एस में, तो ये काम आता है। दूसरा है अल्ट्रासाउंड इमेजिंग और सोनोग्राफी। सोनोग्राफी भी आप सुनोगे, sonography technique, uh, uses high frequency sound, high frequency sound wave ranging between 1 to 15 megahertz. तो आपसे ये भी एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछ सकता है कि आपका अल्ट्रा साउंड इमेजिंग या सोनोग्राफी में कितना है से हर्ट्स का साउंड ऐसे, अ, यूज़ किया था फ्रीक्वेंसी, तो ये याद रखेंगे 1 टू 15 मेगाहर्ट्ज़ का।
ठीक है। This technique is totally harmless, ये कोई भी ऐसे हार्म नहीं पहुंचाता है, ना बेबी को ना ऐसे मदर को। Non invasive and it does not use any ionic radiation, कोई भी ये हार्मफुल रेडिएशन को भी ऐसे कंटेन नहीं करता है। तो यह था हमारा क्वेश्चन नंबर 11 हमारा प्यारे दोस्त। क्वेश्चन नंबर 12 आपके स्क्रीन पर, why has amniocentesis been banned? Amniocentesis ban क्यों है? एमिनोसेंटेसिस बैन क्यों है? तो देख मेरे भाई, Amniocentesis is a prenatal diagnostic technique to determine the genetic disorder in the foetus. देखो ये चीज़ को ऐसे बैन किया गया है कि जेनेटिक कोई ऑर्डर डिसऑर्डर तो नहीं है, बच्चा पागल तो नहीं है, बच्चा का ऐसे दिमागी संतुलन खराब तो नहीं है, तो ये सारी चीज़ें या फिर कुछ उल ऊट पटांग माँ के पेट में जो बच्चा चल रहा है, बच्चा जो पढ़ रहा है उसमें कोई खराबी तो नहीं है, तो ये सारी चीज़ों को पता जो कर लेते हैं डॉक्टर सब, उसी को ऐसे बैन कर दिया गया, ठीक है। A small amount of amniotic fluid is drawn with it, with a syringe. Amniotic fluid contains some fetal cells which can be examined from chromosomal uh, abnormalities. Amniocentesis is being misused to kill the normal female fetus. That is why this malpractices is banned. देखिए अब क्यों इसको बंद कर दिया गया था, तो बंद इसलिए कर दिया गया था ना क्योंकि लोग को अगर पता चल जाता था कि जो बच्चे पेट में जो पल रहा है वो लड़की है तो उसको पेट में ही मार दिया जाता था। आपने जयेश भाई जोरदार को देखा होगा, तो ये सारा टेक्निक से ऐसे मार देते थे, तो इसके लिए ऐसे कंप्लीटली इसको बैन कर दिया। आप जाओगे ना कभी अगर डॉक्टर के पास तो देखना जो ये सब करती है सोनोग्राफी वगैरह, तो एकदम लिखी रहेंगी साफ साफ कि बच्चे का भ्रूण मतलब कि उसका जो सेल है कौन सा हुआ लिंग है उसका जांच करवाना दंडनीय अपराध है, ठीक है, लिखा रहता है, बजाते आप देख सकते हो। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर 12। 13 देखिए कहता है हु इज सरोगेट मदर। अब सरोगेट मदर का अगर याद दिलाया जाए तो आपको मिम्मी याद होगा, मिम्मी, मिम्मी मूवी जो आपने देखा था कृति सेनन का सरोगेसी, पंकज त्रिपाठी वाला, शायद पंकज त्रिपाठी नाम है, याद नहीं मेरे को। हाँ, मिम्मी वगैरह का आपने देखा होगा, सरोगेसी का उसमें जिक्र किया गया था कि दूसरे का है स्पर्म और मदर कोई और। चलिए, Surrogate mother is a mother who substitute the real mother to the nurse embryo because, uh, because some women can produce ovum but cannot support to uh, support a full term pregnancy. देखिए सरोगेट मदर ऐसा इसलिए होता है ना क्योंकि जो कुछ महिलाएं होती हैं तो वो ओवम तो ओवम तो ऐसे प्रोड्यूस कर लेती हैं, लेकिन उसको ऐसे पूरा प्रेगनेंसी तक ऐसे कंटेन करके नहीं रख पाती हैं, उनका थोड़ा सा बीमारी होता है, तो इसके लिए ऐसे ये सरोगेट मदर का जो कि अच्छा हेल्दी होता है उसको ऐसे चुना जाता है। Thus, embryo is implanted into the womb of another woman who carries the term of pregnancy and give birth to the healthy baby. और इसलिए जो वॉम्ब होता है दूसरे फीमेल के अंदर ऐसे ट्रांसप्लांट कर दिया जाता है ताकि हेल्दी बेबी को ऐसे क्या कर सके, बर्थ जन्म हो सके। तो ये था हमारा सरोगेट मदर। चलिए क्वेश्चन नंबर 14 कहता है list some problems faced by adolescents. Adolescents के द्वारा जो कुछ भी समस्याओं का सामना करना पड़ता है उसको आपको बताना है। तो देख भाई एडोलेसेंट्स में जब आप एंट्री करोगे ना तो हेल्थ, हेल्थ मैटर होगा, एक्सीडेंटल इंजरी होगा, डिप्रेशन एंड सुसाइड और सब्सटेंसेस अब्यूज वगैरह, ईटिंग डिसऑर्डर हो जाएगा आप में, अनवांटेड प्रेगनेंसी हो सकता है और वायलेशन, वायलेंट भी हो सकते हैं, वायलेंस भी हो सकता है, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज भी आपका हो सकता है। तो ये सारे बीमारियां आपका सारी चीज़ें किससे, तो
एडोलेसेंट्स में आपको मिलेगा। चलिए 15 नंबर क्वेश्चन, last but not the least, क्योंकि नेक्स्ट क्लास में 16 टू 21 के आसपास चलेगा। तो what are the, uh, test tube babies? Test tube babies क्या होता है, ये भी एक important Question है, अंडरलाइन कर लीजिएगा, VVI question है। टेस्ट ट्यूब बेबीज क्या होता है? तो मेरे भाई टेस्ट ट्यूब बेबीज उसको कहते हैं women who can not conceive can have a baby by special technique. देखिए वैसे ही वोमेन जो कि ऐसे बेबी को ऐसे कंसीव नहीं कर सकते हैं, जो अपना मेटिंग हुआ मेल और फीमेल के बीच में मेटिंग हुआ तो स्पर्म डोनेशन के दौरान जब हुआ तो जब ऐसे, अ, फर्टिलाइज का बारी आता है तो वो कंसीव नहीं कर पाते हैं, ठीक है। तो जो वैसी महिला जो कंसीव नहीं करते हैं तो ovum from mother is taken out, uh, fertilize in the lab, और जो ओवम होता है उसको मदर के, अ, जो भी है, अ, उसको ऐसे निकाल लिया जाता है ट्यूब में से और लैब में इसको फर्टिलाइज करवा दिया जाता है, ठीक है। The embryo is reimplanted into the uterus, और उसके बाद ऐसे जो मेल मदर की जो यूट्रस होता है उसमें दोबारा से एम्ब्रायो को इम्प्लांट कर दिया जाता है, क्योंकि एम्ब्रायो बन गया तो उसके बाद ऐसे नॉर्मल बेबी का डेवलपमेंट स्टार्ट हो जाएगा। तो कंसीव ही नहीं होगा तो एम्ब्रायो कहाँ से बनेगा, इसलिए ऐसे उनके, अ, उनके, अ, ओवम से ओवम को ऐसे निकाल लिया जाता है, उसको लैब में फर्टिलाइज करते हैं, उसके बाद ऐसे उसको यूट्रस में दोबारा डाल देते हैं। Embryo develops into a normal baby, उसके बाद एम्ब्रायो आपका नॉर्मल बेबी में चेंज होता है। The offspring thus produce is called a test tube baby, और उसी से जो पैदा होगा ना बच्चा उसी को बोलेंगे test tube baby. It is done by IVF, in vitro fertilization and embryo transfer techniques. ये किसके द्वारा होता है? तो आईवीएफ या फिर एम्ब्रायो ट्रांसफर टेक्निक के द्वारा आप इसको अंजाम दे सकते हैं। तो हमारे प्यारे दोस्त यही थे हमारे जो था पिछला क्लास में what are test tube baby, जो कि पिछले क्लास में हमारा कंप्लीट हो चुका था। क्वेश्चन नंबर 16 आते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, what are permanent methods for contraception. Contraception का परमानेंट मेथड आपसे पूछा है हमारे प्यारे दोस्त। तो कॉन्ट्रासेप्शन का जो परमानेंट मेथड होता है वो देख लीजिए क्या क्या होता है। स्टेरिलाइजेशन, स्टेरिलाइजेशन, सॉरी स्टेरिलाइजेशन मैंने थोड़ा गलत बोल दिया था। स्टेरिलाइजेशन आपका परमानेंट मेथड, परमानेंट और श्योर मेथड होता है किस चीज़ का, तो कॉन्ट्रासेप्शन का, ठीक है। अगर आपसे कॉन्ट्रासेप्शन और कोई टैबलेट्स वगैरह से करते हो तो चांसेस है कि वो होगा नहीं होगा, लेकिन हाँ स्टेरिलाइजेशन अगर आप करते हैं तो इससे आपका 110% आपका मेथड जो है वो कॉन्ट्रासेप्शन को क्या करता है, रोक देता है, ठीक है। It is done by vasectomy in males and tubectomy in females. देखिए अगर मेल, अ, फीमेल की बात करें, सॉरी मेल की अगर बात करें तो कॉन्ट्रासेप्शन के लिए मेल में यूज होता है वैस्कोटोमी का और फीमेल में, अ, ट्यूबेकोटोमी, ठीक है। ऑब्जेक्टिव में भी आपसे पूछ सकता है। अब इसको थोड़ा सा शॉर्ट में समझ लीजिए। In the short procedures, a short segment of vas deferens or oviduct is removed and trying
trying tying the remaining ends with surgical thread. These methods do not interfere the normal healthy life of the individuals. They block the transport of, uh, gametes to avoid fertilization. ये बस रोक देता है जब ये मेथड किया जाता है ना, तो इसमें बस ऐसे गैमेट्स को, अ, ट्रांसपोर्ट होने से रोक दिया जाता है ताकि ऐसे वो लोग फर्टिलाइज ना कर सके, ठीक है। इससे किसी के भी ना तो फीमेल को ना तो मेल को किसी को भी हार्म नहीं होता है। तो यही था आपका question number 16, permanent method of contraception. प्यारे दोस्त question number 17, differentiate between vasectomy and tubectomy. Vasectomy और ट्यूबेकोटोमी में डिफरेंस अभी थोड़ा देर पहले देखा ना, वैस्कोटोमी आपका मेल के लिए होता है और ट्यूबेकोटोमी आपका फीमेल के लिए, बट फिर भी देख लो। Vasectomy and tubectomy are both permanent methods for contraception, ठीक है, और इसको हम लोग स्टेरिलाइजेशन भी कहते हैं। अभी थोड़ा देर पहले देखा था स्टेरिलाइजेशन प्रोसेस में आता है, ठीक है। तो देखो इंटरकनेक्टेड सारे क्वेश्चंस है। तो वैस्कोटोमी और ट्यूबेकोटोमी में डिफरेंसेस कहता है, vasectomy done in males, done in females, पहले ही बता दिए हैं। उसके बाद देख लीजिए, A short segment of vas deferens is removed, a short segment of oviduct. Female में होता है तो डिफेंस और सॉरी मेल में होता है तो डिफेंस और फीमेल में तो ओविडक्ट, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 18, ज़्यादा आपको लिखने की जरूरत नहीं, 2 नंबर वाले क्वेश्चन से काम चल जाएगा। क्वेश्चन नंबर 18 क्या कहता है, compare genotype and phenotype. Genotype और फेनोटाइप को आपसे कंपेयर करना है, डिफरेंस आप इसको कह सकते हो। तो देखो मेरे प्यारे दोस्त, कहता है जीनोटाइप में, genotype it is genetic constitution of of an organism, ठीक है। जेनेटिक कंस्टिट्यूशन, जेनेटिक मतलब कि जीन से बनावटी होता है, और ये होता है ऑब्जर्वेशन कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ ऑर्गेनिज्म, ठीक है। चलिए क्वेश्चन टाइप नंबर 2, इसका difference, the genotype of sexually produced diploid individuals is established at the time of time the zygote is produce. देखिए जीनोटाइप में क्या होता है ना, जो सेक्सुअली प्रोड्यूस होता है ना डिप्लॉयड, उसमें इंडिविजुअल है जो एस्टैब्लिश कर देते हैं जाइगोट के समय, वो बनता है, ठीक है। फिनोटाइप में आपका phenotype of the genotype individual changes with development and age, इसमें चेंजेस होता है, इसमें ऐसा नहीं होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर तुम लोग प्यारे दोस्त, इसी का थर्ड डिफरेंस में देख लो, it is not influenced by the environment. आपका जीनोटाइप में इन्वायरमेंट से कोई मतलब नहीं है, इन्वायरमेंट की जाए कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपका ये इन्वायरमेंट से फिनोटाइप में इन्वायरमेंट आपका बहुत ज़्यादा ऐसे निर्भर करता है। क्वेश्चन नंबर हम लोग का 19 हमारे प्यारे दोस्त कहता है, if the offspring with unknown dominant genotype crossed with an individual homozygous receives for the trait. अगर क्रॉस स्प्रिंग हम लोग कराते हैं, ठीक है, अननोन डोमिनेंट का, तो क्या उसमें रिसीव होगा, होमोजीनियस जो भी पेरेंट्स का होगा वो रिसीव होगा। And the phenotype of the F one progeny is examined, illustrate your answer with possibilities. देखो घर में है तो हम किचन के बगल में बैठे हुए तो बर्तन वगैरह का थोड़ा आवाज़ आ रहा होगा तो उसको निगलेक्ट कर देना, ठीक है। चलिए तो कहते हैं आंसर में पॉसिबिलिटी क्या क्या है देख लीजिए। पॉसिबिलिटी में possibility number 1, if the unknown is homogeneous, यानी कि वाई वाई अगर है, अननोन आपका वाई वाई है, तो क्रॉसिंग कराते हैं हम लोग उसको ग्रीन रिसीव से, यानी कि वाई वाई से ही कराते हैं, तो आपको येलो ऑफ स्प्रिंग देगा हाइब्रिड, जिसको कि आपका क्या हो जाएगा, एक कैपिटल वाई और एक स्मॉल वाई, ठीक है। जिसमें पेरेंट्स देख लीजिए दोनों स्मॉल वाई है, एक्स आया फिर स्मॉल वाई, इसमें वाई फिर कैपिटल वाई और स्मॉल वाई। तो क्या होगा ना कि जितने भी आपका जो ऑफ स्प्रिंग हुआ एफ वन जनरेशन का, सारे के सारे कैपिटल वाई और मतलब स्मॉल वाई में 100% येलो वाला होगा, ठीक है। तो ये समझ गए क्रॉस कराने पे। दूसरा जो है पॉसिबिलिटीज कहता है अगर अननोन हमारा हेट्रोजीनस है, यानी कि कैपिटल वाई स्मॉल वाई है, अगर क्रॉसिंग करा दें हम लोग ग्रीन रिसीव के साथ वाई वाई के साथ, रिजल्ट 50% है कि वो येलो आएगा, उसका अपोजिट वो 100% था, ये 50% है, कोई दिक्कत। क्वेश्चन नंबर 20 कहता है epistastic interaction between genes, jeans है यहाँ पर, ये गैंस नहीं है, जीन्स है यहाँ पर, इसको जीन्स कर लीजिएगा, ये गैंस नहीं जीन्स है। Genes cause departures from Mendelian phenotypic dihybrid ratio. Support your answer with an example of flower colour in sweet pea Lathyrus odoratus. आपको Exam, एग्जाम्पल भी एक देना है। चलिए तो देखते हैं इसका एग्जाम्पल के साथ। लाइथोरस ओडोरेटस में अगर देखा जाए, लाइथोरस ओडोरेटस में अगर देखा जाए, एक तरह से फ्लावर में देखा जाए, जो डोमिनेंट एली होता है वो डिटरमाइन करता है फॉर्मेशन ऑफ पर्पल कलर का। जो डोमिनेंट होता है वो ऐसे पर्पल कलर फ्लावर का ऐसे देखता है। बट नाइदर पीपी और small PP will express colour unless another gene C is present in the dominant, that is C, capital C और स्मॉल सी, ठीक है। देखिए लेकिन अगर ये पर्पल कलर का है डोमिनेंट तो होगा, लेकिन तब तक कुछ भी नहीं होने वाला जब तक कि आपका जो इस आपका कैपिटल पी और स्मॉल पी आपका जो बनेगा, ठीक है, दूसरे के साथ जीन के साथ, दूसरा जीन सी के साथ उसमें प्रेजेंट है, और वो है कैपिटल सी और स्मॉल सी को रिसेसिव सी जब तक उसमें इंटरफेयर करेगा, ठीक है, तब जाकर के जो पीपी का फॉर्मेशन होगा वो आपका लीडिंग वाइट फ्लावर्स होगा, ठीक है। आगे इसी में कहता है across purple, across, across between purple PPCC and white PCCC gives all the purple, यानी कि एफ वन हाइब्रिड्स, ठीक है। Selling of the hybrids PPC gives rise to the purple and white flower offspring in the ratio. इसको रेशियो में कितना में निकालेगा तो नाइन इस टू सेवन में, और लास्ट जो आपका नॉर्मल मेंडेलियन रेशियो निकलता है वो आपका निकलेगा nine is to three is to three is to one. तो यही था हमारा दोस्तों आज के क्लास का मतलब। हमारे प्यारे दोस्त कहता है व्हाट इज, व्हाट इज, ध्यान से देखना मेरे प्यारे दोस्त, कहता है what is पेडिग्री एनालिसिस, देखिए पेडिग्री डॉग का फूड भी आता है, ठीक है, लेकिन वो मत समझिएगा। कह रहा what is pedigree analysis and what are symbols use in such analysis. Pedigree analysis क्या होता है और इसमें कौन-कौन से चिन्ह यानी कि सिंबल वगैरह को यूज किया जाता है। तो देखिए पेडिग्री एनालिसिस आपका एक सिस्टम है, एनालाइज करता है क्या, the distribution and movement of the traits in the family tree. Family tree में ये डिस्ट्रीब्यूशन और मूवमेंट को, ट्रेट्स को ऐसे क्या करता है, ये सिस्टम को ऐसे बताता है, ठीक है। अब क्या पूछा इसका, सिंबल्स। तो चलिए सिंबल्स आपका इसको दिखाते हैं। पहला सिंबल जो है ना सर्कल ओ, आपका पहला सिंबल जो होता है सर्कल ओ से डिनोट होता है, ठीक है, जो कि फीमेल्स, और जो स्क्वायर जो आपका होता है ना ये, इसको आपको डिनोट करता है मेल्स को, कोई दिक्कत, ये सिंबल है। दूसरा आपका जो सिंबल है सॉलिड शेप का, रेक्टेंगल का देख सकते हो ना, ये रिप्रेजेंट करता है trait being studied and open symbols, ठीक है, ये बताता है कि इसका स्टडी चल रहा है, स्टडी हो चुका है। तीसरा जो सिंबल है आपका विथ क्रॉस लाइन, ये आपका इंडिकेट करता है कैरियर ऑफ रिसेसिव ट्रेट, ठीक है। नेक्स्ट आपका parents are joined by horizontal lines. Parents किससे ज्वाइन होता है, तो हॉरिजॉन्टल लाइन से। Their offsprings are connected to horizontal line below the parents in order of the birth. तो ये थे हमारे क्या, तो हमारा पेडिग्री एनालिसिस और उसके बाद पेडिग्री एनालिसिस का सारे का सारे सिंबल, और ये एक important Question में से एक है, पहला क्वेश्चन आप इसको जरूर याद करेंगे। चलिए हमारे प्यारे दोस्त क्वेश्चन नंबर 22, what are Mendelian disorders. इसको वीवीआई टिक कर लीजिएगा, इसको टिक कर लीजिएगा वीवीआई के तौर पर। मेंडेलियन डिसऑर्डर्स क्या होता है हमारे प्यारे दोस्त, तो मेंडेलियन डिसऑर्डर्स आपका डिटरमाइन किया जाता है किससे, पहले तो जान लो मेंडेलियन, मेंडेलियन डिसऑर्डर आपको खोजा जाता है किसके द्वारा, तो अल्टरनेशन और mutation in the single gene. Alternation यानी कि, अ, आपका अल्टरनेट हो सकता है सिंगल जीन में, ठीक है। These disorders one transmitted to offspring on the principle of inheritance. और ये जो डिसऑर्डर होता है इनहेरिटेंस मतलब कि, अ, पूर्वज से है, जो होता है ना कि पूर्वज से ही मिला हुआ है, अ, ये जो पुरखानी जिसको बोलते हैं ना, पुश्तैनी, पुश्तैनी मिला हुआ है, तो वही चीज़ इसको कहते हैं कि पूर्वज से ऐसे हमको मिला हुआ है, तो ऑफ स्प्रिंग को पूर्वज से मिलता है छोटे, अ, बाल बच्चा को। आगे आगे कहता है the falter of inheritance of such Mendelian disorders can be traced in family by the pedigree analysis. और किसी भी ट्री फैमिली में ये किसके द्वारा देखा जाता है, खोजा जाता है, तो पेडिग्री एनालिसिस के द्वारा। और मैंने अभी पेडिग्री एनालिसिस बता दिया। Some Mendelian disorders are haemophilia, कुछ मेंडेलियन, मेंडेलियन डिसऑर्डर्स का कुछ नाम है तो haemophilia, cystic fibrosis, colour blindness, sickle cell anaemia, etcetera etcetera. तो ये सारे को याद रखेंगे। आपको मेंडेलियन डिसऑर्डर का सिर्फ एग्जाम्पल भी पूछ सकता है तो आप ये भी लिख देना। क्वेश्चन नंबर 23 हमारे प्यारे दोस्त, distinguish between a leading stand strand and a lagging strand. मतलब कि डिफरेंस वाला क्वेश्चन मैंने तो 50 बार से ज़्यादा बोल रखा है। डिफरेंस वाला क्वेश्चन जितना भी हो ना हमारे प्यारे दोस्त वो इंपॉर्टेंट है, डोंट मिस इट। तो लीडिंग स्ट्रैंड और लैगिंग स्ट्रैंड में डिफरेंस क्या है? तो देखिए लीडिंग स्ट्रैंड क्या होता है? A leading strand which is formed in a continuous stretch in the five is to three is to one direction with the help of DNA polymers on one of the parent strand of DNA. देखिए जो आपका <clears throat> लीडिंग स्ट्रैंड होता है वो कैसे बनता है, तो कंटिन्यूअस स्ट्रेच से 5 इंचेस टू लेकर 3 इंचेस के हिसाब से, और वो डायरेक्शन के साथ चलता है, ठीक है, with the help of DNA polymer जो कि आपका पेरेंट्स के द्वारा, पेरेंट्स का जो डीएनए होता है उससे मिलता है। इसका क्या होता है, इसमें देखिएगा आपका लैगिंग स्ट्रैंड फॉर्म होता है स्मॉल पीसेस ऑफ डीएनए से, जिसको कि हम लोग बोलते हैं ओकाजाकी, ठीक है, ओकाजाकी आपका एनिमे वगैरह भी आता है। Fragments and then join together by DNA ligase, ठीक है। इसी का फिर दूसरा देखना, the overall direction of this strand 5 inches to 3 inches is 5 1 to 3 1 is established at the time the zygote is produced. इसमें जितना भी डायरेक्शन है ना, जब जाइगोट फॉर्म हो जाता है उसी समय सब कुछ आ जाता है इसमें, लेकिन ऐसा नहीं है, दाऊ the small pieces grow in, small pieces grow होता रहता है, ठीक है। तो आता है क्वेश्चन में हम लोग नेक्स्ट 24 की तरफ। What is genetic code, give its characteristics. What is genetic code, give its characteristics. आपका एक बहुत important Question में से एक है हमारे प्यारे दोस्त, important Question है, ठीक है, एक important Question है, कहता है तो जेनेटिक कोड्स क्या होता है और इसका कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है। तो जेनेटिक्स कोड हमारा प्यारे दोस्तों वो होता क्या है, तो ध्यान से सुनिएगा। Genetic codes refers to the sequence of the 4 bases. Genetic codes आपको रेफर करता है सीक्वेंस का, चार जो बेस होता है सीक्वेंस को, एडेनिन, ग्वानिन, साइटोसिन, थाइमिन, ठीक है, जो कि डीएनए का एक स्ट्रैंड होता है। कोई दिक्कत? रिप्रेजेंट करता है code that controls the construction of proteins and enzymes to make up cytoplasm of the organism and directs its functioning. और ये क्या काम करता है, कंट्रोल करता है और कंस्ट्रक्शन करता है प्रोटीन और एंजाइम्स को, जो कि आपको साइटोप्लाज्म को और किसी भी ऑर्गेनिज्म बनाने में मदद करता है। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर 24 हमारे प्यारे दोस्त, यानी कि 4 नंबर। क्वेश्चन नंबर 5 और इसका कैरेक्टरिस्टिक्स, सॉरी मैं भूल गया, कैरेक्टरिस्टिक्स देख लीजिए ध्यान से। ट्रिपलेट कोड आपका क्या होता है, पहला आपका कैरेक्टरिस्टिक्स में ट्रिपलेट कोड, ठीक है, दूसरा आपका नॉन ओवरलैपिंग, तीसरा आपका जो हो जाएगा डिजेनरेट, ठीक है, और उसके बाद देख लीजिए चौथा आपका यूनिवर्सल। ये सारे इसके कैरेक्टरिस्टिक्स है मेरे प्यारे दोस्त, ठीक है। उसके बाद 25, तो ये सारे के सारे आप बस एक मिनट देखो, वो मेरा जो रूम का जो गेट है वो ऐसे मम्मी खोल दिए हैं, तो उसको लॉक कर देता हूँ, बाहर का आवाज़ वगैरह ऐसे गूंज रहा होगा तो उसको लॉक करके आते हैं, तो आप तब तक ऐसे इसको देख लीजिए, ठीक है। एक मिनट का तो समय लगेगा आपको।
तो दोस्तों आ गया वापस, चलिए तो कहता क्या है इसका कैरेक्टरिस्टिक्स में, पहला जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो ट्रिपलेट कोड में होता है। क्या होता है वो? ट्रिपलेट कोड में। अब particular sequence of three bases, particular sequence होना चाहिए तीन बेसेस का, would code for particular amino acids and this triplet is called as codon. इसको कॉन्डम मत समझ लीजिए, कोडोन है, ठीक है। Three codon that is UAA, UAG and UGA serves as stops codons and one codon AUG serves as initian, initiating codon, ठीक है। चलिए क्वेश्चन इसी का फिर नॉन ओवरलैपिंग में आपका क्या होता है, इन एमआरएनए, एमआरएनए में आपका जो मॉलिक्यूल होता है उसका जो सीक्वेंस होता है three at a time starting from a specific position in non overlapping fashion, ठीक है। चलिए इसी के तरह से तीसरा जो है डीजनरेट में आपका many amino acids may have more than one codon and codons specifying the some amino acids are called degenerate. तो degenerate समझ गया। इसी की तरह से they differ in only in third base. Last आपका यूनिवर्सल में the same code dictionary is used by all organism irrespective of their uh, psychology, uh, phylogenies and so it is called universal, ठीक है, इसीलिए इसको यूनिवर्सल कहा जाता है। Exception to this found in DNA, mDNA. तो ये था हमारे प्यारे दोस्त क्वेश्चन 24 का कैरेक्टरिस्टिक भी हमने देख लिया। लास्ट क्वेश्चन है how are chromosomal disorders caused, बहुत important Question है हमारे प्यारे दोस्त, इसको वीवीआई टिक कर लीजिएगा। क्रोमोसोमल डिसऑर्डर्स कैसे होता है वीवीआई टिक कर लीजिएगा। 25 नंबर आज के इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, आज के इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, आज के इस वीडियो का last question, how are chromosomal disorders caused, एक वीवीआई क्वेश्चन है, इसको टिक कर लीजिएगा, बार बार बोल रहा हूँ। चलिए क्रोमोसोमल डिसऑर्डर कैसे होता है, तो क्रोमोसोमल डिसऑर्डर जो होता है ना आपका, वो होता है एब्सेंस और excess of abnormal arrangement of one और मोर क्रोमोसोम। कैसे होता है, तो या तो एब्सेंस हो जाए क्रोमोसोम का, या तो एक्सेस हो जाए, यानी कि एब्सेंट हो जाए या तो बहुत ज़्यादा हो जाए क्रोमोसोम का, ठीक है, अरेंजमेंट में, तो वो इसका आपको ऐसे क्रोमोसोमल डिसऑर्डर होगा। The total number of chromosome of a normal human being is 46, यानी कि 23 पेयर्स, यानी कि 23 का दो पेयर्स होता है। लेकिन out of 3, 22 pairs are autosomes and one pair of chromosome are sex chromosome. लेकिन उसमें से 22 का जो पेयर होता है वो आपका होता है क्या, आपका क्रोमोसोम्स नॉर्मल, लेकिन एक जो होता है वन पेयर आपका उसमें से वो सेक्स क्रोमोसोम होता है। Sometimes other and additional copy of chromosome may be included in individual और an individual may lack one of any one pair of chromosome. और कभी-कभी ऐसा होता है कि, उम, जो क्रोमोसोम है ना एडिशनल कॉपी हो जाता है, बन जाता है, फिर घट जाता है, तो इसमें लैक हो जाएगा या तो फिर बढ़ जाएगा। तो इसी कारण से या तो घट जाए या तो एक्सेस हो जाए क्रोमोसोम आपका, तो ये आपका क्रोमोसोनल, क्रोमोसोमल आपका डिसऑर्डर को क्या करता है, क्रिएट करता है। तो हमारे प्यारे दोस्त यही थे, हम बहुत important Question में से एक है, टिक कर लीजिएगा इसको वीवीआई में।
VVI टिक कर लीजिएगा। 26 नंबर क्वेश्चन कहता है what are three types of RNA molecules. RNA और डीएनए का कोई भी क्वेश्चन हो उसको मिस मत कीजिएगा, एक important Question है। Three types of RNA molecules, how is each related to the concept of information flow, और ये दोनों का दोनों कैसे रिलेटेड होता है किसके लिए, इंफॉर्मेशन फ्लो के लिए। तो देखिए मेरे भाई कितना आपका टाइप्स होता है, तो देखिए आरएनए का आपका तीन टाइप्स मेजर देखा जाए तो तीन टाइप्स होता है, अगर आपने पढ़ा होगा तो कौन कौन सा, तो मैसेंजर आरएनए एमआरएनए, ठीक है, ट्रांसफर आरएनए टीआरएनए, ठीक है, राइबोसोमल आरएनए आरआरएनए, ठीक है, ये तीन टाइप्स आपका मेजर होता है। ऑब्जेक्टिव में भी आप इसको लिख सकते हो। अब ये तीनों के तीनों रिक्वायर्ड होते हैं किस प्रोसेस के लिए, तो प्रोटीन सिंथेसिस के लिए, ठीक है, प्रोटीन सिंथेसिस करता है ये, इसके लिए तीनों जरूरी होता है। जो आपका मैसेंजर आरएनए होता है ना, वो आपका टेम्पलेट प्रोटीन सिंथेसिस आपको प्रोवाइड करता है, और उसके बाद आपका जो ट्रांसफर आरएनए होता है ये अमीनो एसिड को ऐसे प्रोवाइड करता है, जेनेटिक कोड, और फिर आरएनए, ठीक है, मतलब कि जो लास्ट आपका बचा राइबोसोमल आरएनए, वो आपका स्ट्रक्चर एंड कैटलिक रोल को ऐसे प्रेफर करता है, ट्रांसलेशन करता है। तो यही था हमारे आरएनए का मेजर टाइप्स और उसका flow. Question number 27, what are the three essential requirements of the genetic material, इसको भी अंडरलाइन कर लीजिएगा, एक बहुत इंपॉर्टेंट हिट लिस्टेड क्वेश्चन है बिहार बोर्ड से रिलेटेड। आपको इसेंशियल रिक्वायरमेंट्स लिखना है जेनेटिक मटेरियल का, इसेंशियल रिक्वायरमेंट जेनेटिक मटेरियल का। तो इसेंशियल रिक्वायरमेंट होता है जेनेटिक मटेरियल का कौन कौन, तो देखिए कहता है genetic material must fulfil the following criteria, following criteria क्या क्या, तो पहला जो आपका पॉइंट है देखिएगा, जेनेटिक मटेरियल है तो वो भाई रेप्लिका जरूर बनाएगा, डुप्लीकेट जरूर करेगा, तो इसलिए वो आपको एबल होना चाहिए रेप्लिकेट करने के लिए, it should be able to replicate. दूसरा, it should be chemically and structure structurally stable, ठीक है। तीसरा, it should provide the scope for mutation and evolution. तो ये थे हमारे तीनों के तीनों आपको क्या मोस्ट इंपॉर्टेंट इसेंशियल रिक्वायरमेंट, तो तीनों हो गया। 28 क्वेश्चन में देखिएगा ध्यान से, व्हाट इज पेप्टाइड बॉन्ड, भाई अंडरलाइन कर लो, अंडरलाइन कर लो भाई बहन जो भी हो, एक important Question है पेप्टाइड बॉन्ड क्या है और ये कैसे बनता है। तो पेप्टाइड बॉन्ड बहुत इंपॉर्टेंट है। कहता है in a polypeptide chain, polypeptide chain की अगर बात करें, जो एडजस्ट अमीनो एसिड होता है वो लिंक होता है एक दूसरे से पेप्टाइड बॉन्ड से। यहाँ पर आप उसका चेन देख सकते हैं, ये आपका चेन देख सकते हैं, amino acid 1, amino acid 2, आप ये पेप्टाइडल ट्रांस ट्रांसफेरेस एंजाइम से कनेक्टेड है, तो ये पेप्टाइड बॉन्ड को क्या करता है, बना लेता है। ये आप इसको जरूर लिखेंगे, आपको पूरा मार्क्स मिलेगा। Question number 29, what is the role of Nonsense codon in protein synthesis, एक और इंपॉर्टेंट नॉनसेंस कोडोन का प्रोटीन सिंथेसिस में क्या, ये कोडोन लिखा हुआ है, कोई इसको तेजी में कॉन्डो मत पढ़ देना भाई लोग। कहता क्या है, nonsense codon as the name indicates, जैसा कि आपका नाम से है वो नाम ही बताता है, code for nothing in growing polypeptide. Code है ये, ऐसा कोड है जो कुछ भी नहीं करता है, आपको पॉलीपेप्टाइड को ग्रोथ करने में कुछ भी नहीं करता है। Chain thus the addition of new amino acid stops and the process of translation stops, इसीलिए जो आपका प्रोसेस है अमीनो एसिड का रुक जाता है। थोड़ा ऊपर आपने देखा था क्वेश्चन नंबर 28 में, ठीक है। आगे कहता है thus nonsense codons act as stop signals and terminate the translation process, ठीक है। There are 3 nonsense codons which UAG, UAA and UGA, ठीक है। आप इसको ये सब जरूर देखे होंगे। चलिए क्वेश्चन आता है 30 की तरफ, जो हिट लिस्टेड क्वेश्चन है। मैंने केमिस्ट्री में चीख चीख कर कहा है कि भाई ये रिपीटेड क्वेश्चन होता है, हर साल आपको आरएनए और डीएनए से क्वेश्चन देखने को मिलेगा। और एक बात मैं आपको बता दूं, नोटिस दे देता हूं आपको पहले ही, जो आपका सब्जेक्टिव चल रहा है ना, सब्जेक्टिव का जो वीडियो चल रहा है, यकीन कर मेरे भाई जैसा चल रहा है वैसा चलते रहेगा। जो 900 क्वेश्चंस का मैंने बात किया वो तो चलेगा। अब सुनो एक आप लोग के लिए एक इम्पॉर्टेंट बात, 1000 प्लस हर एक सब्जेक्ट से, पीसीएम के हर एक सब्जेक्ट जो आपका Physics केमिस्ट्री मैथ्स है उसके 1000 प्लस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस का ऐसे सेशन आने वाला है बहुत ही जल्द, ठीक है। और उस 1000 ऑब्जेक्टिव में से आपका हर एक टॉपिक कवर अप होगा, एक भी टॉपिक आपका नहीं छूटेगा, ईच एंड एवरी टॉपिक आपका कवर अप होगा, ये हमारी गारंटी है, ठीक है। तो उसके लिए तैयार रहिएगा। वो मोस्ट प्रोबेबली अगस्त के मंथ के बाद या सितंबर से स्टार्ट किया जाएगा ऑब्जेक्टिव का सेशन, ठीक है। बहुत ही मेहनत से तैयार किया जा रहा है, 1000 प्लस ऑब्जेक्टिव्स उसमें होने वाले हैं, तो उसके लिए आप लोग तैयार रहेगा। चलिए तो अभी क्वेश्चन नंबर 30 देख लीजिए। 30 कहता है differentiate between DNA and RNA. रट्टा मार लेना भाई, इसको बता रहा हूँ, दोनों ही में Physics केमिस्ट्री सॉरी केमिस्ट्री और Biology में बहुत important Question है। आरएनए डीएनए में डिफरेंस आप ये भी लिख सकते हो और आपकी मर्जी आपको जो लिखना हो। डीएनए और आरएनए का डिफरेंस, पहला it usually occurs inside nucleus and some organelles, some cell organelles, ठीक है। दूसरा very little RNA occurs inside the molecules, most of it is found in the cytoplasm. फर्क यही है, डीएनए आपका जेनेटिक मटेरियल होता है, आरएनए आपका जेनेटिक मटेरियल नहीं होता है, ठीक है। एक्सेप्ट आपका वायरस जो कि रियो वायरस होता है, वो आपका सिर्फ और सिर्फ जेनेटिक मटेरियल होता है। नेक्स्ट आपका होता है ये आपका डबल स्ट्रैंड का होता है, एक्सेप्शन के तौर पर आपका वायरस खाली छोड़ दो तो ये 174, ठीक है। बाकी आरएनए आपका सब कुछ सिंगल स्ट्रैंडेड होता है, एक्सेप्शन आपका डबल स्ट्रैंड का रिवो वायरस। चलिए नेक्स्ट इसी में फिर आपका डीएनए आपका कंटेन्स करता है मिलियंस ऑफ न्यूक्लियोलाइट्स, न्यूक्लियोटाइड्स, वहीं आपका जो ये डिपेंड करता है, ठीक है, डिपेंड करता है आरएनए का टाइप पे, तो ये आपको करीब करीब 70 से 12,000 न्यूक्लियोटाइड्स को कंटेन करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसका difference fifth number, molecular weight ranges from three, three to four million in Escherichia coli to three, three sixty three million in chromosome of human beings. इसमें आपका मॉलिक्यूलर वेट रेंज करता है 25,000 टू 2 लाख। इसी तरीके से आपका it is Feulgen positive, RNA is Feulgen negative, DNA is only of two types, DNA का सिर्फ दो types, intranuclear and extra nuclear. RNA का आपको पता है कि अभी 3 टाइप्स मैंने बताया, RNA mRNA, RNA UT RNA का 3 टाइप्स मैंने बताया। उसके बाद ये आपका कंटेन करता है डीऑक्सीराइबोज शुगर, ये आपका कंटेन करता है राइबोज शुगर। उसके बाद 10 number, nitrogen base thymine occurs in DNA along with 3 others, adenine, cytosine and guanine, ये तीनों चीज़ को कंटेन करता है। लेकिन आपका वहीं पर आरएनए आपको सिर्फ और सिर्फ, अ, थाइमिनीज को है सिर्फ, अ, रिप्लेस कर देता है किससे, यूरासिल से आरएनए में, बाकी का अदर जो है वो सिमिलर होता है, कोई दिक्कत। तो ये बाकी का जितना डिफरेंसेस है आप कोई भी इतना पढ़ सकते हो, ये सारा का सारा का डिफरेंस 20-22 डिफरेंस लिखा हुआ है, आप सब कुछ पढ़ सकते हो। मैंने आपको ये बता रखा है जो भी आरएनए या डीएनए से कोई भी क्वेश्चन हो ना उसको स्किप मत कीजिएगा, स्किप केबल वो नहीं है क्योंकि वो important Question है, ठीक है। Enlist different types of DNA, different types of DNA को आपको लिखना है। तो देखिए पहला ए डीएनए, ठीक है, पहला जो डीएनए का टाइप होता है ए डीएनए, दूसरा बी डीएनए, तीसरा जो डीएनए का टाइप होता है वो हमारा सी डीएनए, चौथा जो डीएनए का टाइप होता है वो हमारा डी डीएनए, ठीक है। तो ये सारा का सारा डीएनए है, याद रखेंगे। पांचवा डीएनए का टाइप है जेड डीएनए। तो ये जो है ना हमारे टाइप्स है, तो इसको पांच तरह का हमारे जो डीएनए के टाइप्स है उसको ही लिखना है। अब इसके बारे में थोड़ा सा भी आप एक्सप्लेन कर सकते हो। अब जैसे कि ए डीएनए क्या होता है, तो ए डीएनए के पास 11 बेस पेयर होता है, ठीक है, जो कि ऐसे टाइटल्ड होता है axis of the helix Y twenty two twenty, twenty point two degree से लेकर के 75% ये रिलेटिव ह्यूमिडिटी इसमें प्रेजेंस होता है एन ए प्लस, के प्लस और सी एस प्लस आयंस का। तो ये इसका फीचर्स हो गया ए डीएनए का, आप लिख देना। बी डीएनए में क्या होता है, तो इसमें 10 पेयर्स होता है जो कि टाइटल्ड होता है हेलिक्स एक्सिस वाई पे कितना 6.3 डिग्री, ठीक है, और ये 92% रिलेटिव ह्यूमिडिटी इसमें पाया जाता है और लो आइकोनिक स्ट्रेंथ होता है। इसी तरीके से फिर आपका सी डीएनए में क्या होता है, तो इसका ऐसे 9.33 बेस पेयर्स होता है, ये निगेटिवली टाइटल्ड होता है हेलिक्स एक्सिस से, वो जिसका कि आपका वैल्यू होता है वाई 7.8 डिग्री, ये आपका 66% रिलेटिव ह्यूमिडिटी इसमें पाया जाता है, लिथियम वगैरह भी, ठीक है। डी डीएनए में आपका एट बेस, एट बेस पेयर्स होता है जो कि निगेटिवली टाइटल होता है हेलिक्स एक्सिस से, जिसका कि वाई का वैल्यू होता है 16 पॉइंट सेवन डिग्रीज, ठीक है। और डी डी एन ए जो अभी आपने देखा, जेड डी एन ए आपका होता है left handed double helix DNA होता है, जो कि zigzag sugar photostat backward anti parallel manner में आपको ये सेटल होता है। इसके पास 12 बेस पेयर्स होता है, जो कि आपका टाइटल होता है हेलिक्स वाई से 70 डिग्री का। तो यही थे हमारे टाइप्स ऑफ डीएनए, ठीक है। A D N A, B D N A, C D N A, D D N A और Z D N A. I hope so कि इसमें कोई डाउट ना हो। Question number 31, what happens in haemophilia. Haemophilia में क्या होता है, एक important Question है, आप इसको मिस नहीं कर सकते हो। एक important Question है, हेमोफीलिया में क्या होता है। देखिए जब हेमोफीलिया होगा तो हेमोफीलिया का दूसरा नाम हम लोग बोलते हैं ब्लीडर्स डिजीज। क्या, haemophilia is called bleeders disease. The time taken in blood clotting of haemophilic person in, in from 1 to 24 hours. देखिए जो ब्लड क्लॉटिंग होता है हेमोफीलिया में वो 1 से 24 घंटा का समय लेता है, इसीलिए जो ब्लड है ना वो loss takes place in such person after ordinary cut और इंजरी। तो इसीलिए जो भी कट वगैरह लगेगा तो कुछ लॉस होगा तो फिर ऐसे ब्लड आना ही है। आगे क्या कहता है, the death may occurs of such person due to excessive blood loss. तो हेमोफीलिया में बहुत तेज़ी से बहुत ज़्यादा ऐसे क्या होता है आपका ब्लड क्या, ब्लड क्या होता है, लॉस होता है, और ब्लड क्लॉटिंग जो जमने का स्थिति है वो धीरे होता है। इसीलिए जो अगर मान लीजिए कोई एक्सीडेंट होता है जिसको कि हेमोफीलिया का अगर कोई शिकार है तो समझो कि उसका मौत बहुत ही जल्दी होने वाला है, क्योंकि ब्लड अगर उसका एक बार कहीं से कट गया तो रुकने वाला नाम नहीं है, जल्दी नहीं रुकेगा, तो इसलिए हेमोफीलिया उसको बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 23 कहता है what are the characteristics of genetic code. ये मैंने आपको बहुत पहले भी अप्रॉक्स 5 टू 6 क्वेश्चन जो मैंने डील कर रहा था तो उसमें मैंने क्वेश्चन को ऐसे बताया था कि एक बहुत ही important Question है कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ जेनेटिक कोड। तो देखिए क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होता है, तो पहला कैरेक्टरिस्टिक्स सारा वही सेम है, the codons are triplet, one codon codes for only one amino acid, so genetic code is specific and unambiguous, ठीक है। दूसरा, genetic code is degenerated, that is some amino acids are coded by more than one codon, ठीक है, एक से ज़्यादा कोडोन का भी ऐसे बन सकता है। नेक्स्ट जो है आपका कोडोन आपका कंटिन्यूअस होता है, read in continuous manner without any punctuations. और इसका एक और लास्ट होता है जो आपको कोडोन वो यूनिवर्सल होगा। तो यही था हमारा कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स। 34 क्या कहता है, what is the purpose of proof reading in DNA synthesis. VVI question है। प्रूफ रीडिंग आपका इसका पर्पस क्या होता है डीएनए सिंथेसिस में। तो देख भाई, the process of Republic replication, यहाँ से देख लो नीचे से, वो शायद फिर कम पड़ जाए। कहता है the process of replication is efficient and accurate. जो प्रोसेस है रेप्लिकेशन का, रेप्लिकेट करने का, डुप्लीकेट बनाने का, वो एफिशिएंट और एक्यूरेट होता है, ठीक है। Specificity of base pairing ensures exact replication. देखिए अब जो स्पेसिफिसिटी होता है ना बेस पेयर का, अभी जो देखा था ना आपने डीएनए में टेन, इलेवन, ट्वेल्व, एट, ये सारा का जो बेस पेयरिंग है ना, ये जो उसका स्पेसिफिसिटी होगा ना, ये आपका एग्जैक्ट रेप्लिकेशन बनाने में मदद करता है। Sometimes any wrong base is 1 to 10,000, अगर कभी कभी गलत की बात की जाए तो 1 से 10,000 के बीच में हो सकता है। Can be removed by proof reading activity, it is done by the enzyme DNA polynucleotide. तो इसको याद रखेंगे कि ये किसके द्वारा किया जाता है, तो पॉलीन्यूक्लियोटाइड के द्वारा, एंजाइम के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर है, what are the important features of DNA structure. DNA structure का एक इंपॉर्टेंट फीचर्स, बहुत important Question है, तो ध्यान में देखिएगा। कहता क्या है, DNA double helix is made up of two polynucleotide chains. DNA का जो डबल हेलिक्स होता है वो किस चीज़ से बना होता है, पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन से। जो बैकबोन है आपका made up of sugar, phosphate and the base projects inside. Next इसका है the two strands are anti parallel, that is one with 5 inches to 3 inches polarity and the other with 3 inches to 5 inches, मतलब कि पैरेलल है, एंटी पैरेलल, पैरेलल नहीं एंटी पैरेलल है। नेक्स्ट आपका है जो बेस पेयर होगा ना वो with each other via hydrogen bonds, hydrogen bond से जुड़ेगा। Adenine forms 2 hydrogen bonds with thymine and the guanine pairs with cytosine by 3 hydrogen bonds. तो ये सबके साथ जो है वो बनाएगा अपना हाइड्रोजन बॉन्ड्स को जोड़ करके। नेक्स्ट इसका फीचर्स है जो कि लास्ट जो दो स्ट्रैंड्स है वो कॉइल्ड होगा राइट हैंडेड फैशन में, वन टर्न करेगा कंटेन्स 10 बेस पेयर को, एक एक कंटेन करेगा दस टेन बेस को, दस टेन बेस पेयर्स को। तो यही थे हमारे 5। क्वेश्चन नंबर 36 जो कि आपके स्क्रीन पर है और ये भी काफ़ी important Question में से एक है, ध्यान से देखिएगा। कहता क्या है क्वेश्चन नंबर 36, 36 कहता है हमारे प्यारे दोस्त, विच मॉलिक्यूल आपका कोडोन्स और एंटी कोडोन्स में है, ठीक है। कौन सा बियर करता है एंटी कोडोन्स और कोडोन्स को, तो एमआरए बियर्स कोडोन्स। एमआरए जो होता है ना, एमआरएनए आपका बता चुका हूँ, तो ये आरएनए का टाइप ही है। तो एमआरएनए आपका कोडोन्स को ऐसे बियर करता है। अब ये कोडोन्स को बियर करता है और क्या करता है, reading frame mRNA codes information in the form of codons of the synthesis of synthesis of proteins. किसका फॉर्म में, तो सिंथेसिस ऑफ प्रोटीन्स के फॉर्म में एमआरएनए आपको कोडोन्स को बियर करेगा, ठीक है। और वन कोडोन आपका जो होता है वो कंजिस्ट करता है 3 न्यूक्लियोटाइड्स को, जो कि नीचे आप देख सकते होंगे ध्यान से। One codon consist of 3 nucleotides, इसको याद रखेंगे। It codes for specific amino acid on a growing polypeptide chain. और ये कोड किस चीज़ के लिए होता है, तो स्पेसिफिक अमीनो एसिड के लिए, जो कि ग्रोइंग पेप्टाइड चेन को क्या करता है, ग्रो करता है। तो ये था हमारा एमआरएनए बियर करता है कोडोन्स को। वहीं पर दूसरा एमआरएनए का ही टाइप होता है टीआरएनए, ठीक है, जो कि एंटी कोडोन्स को क्या करता है, बियर करता है। तो ये ने पूछा था कौन सा आरएनए आपको कोडोन्स और एंटी कोडोन्स को बियर करता है, तो टीआरएनए Bears anticodons on its anticodon loop which is having complementary base to the codon present on mRNA, ठीक है। और यही हमारा नीचे में इसका फिगर है। ये फिगर जरूर से जरूर आप बनाएंगे। फिगर बनाओगे तो आपका चांसेस रहेगा कि अगर 5 नंबर का है तो 5 में से 5 नंबर आपको दे दिया जाएगा। हाँ, लेकिन फिगर अगर छूटता है तो हो सकता है कि आपको 1-2 नंबर कट जाए, तो याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर आता है 37 की तरफ, बहुत important Question है। Describe the benefits of transgenic animals. Transgenic animals का आपको बेनिफिट्स बताना है, अंडरलाइन कर लेना, VVI question में से एक है। ट्रांसजेनिक एनिमल्स का आपको बेनिफिट बताना है मेरे प्यारे दोस्त, ट्रांसजेनिक एनिमल्स का। तो पहला है एडवांटेज बोलिए फिर जेन आपको बेनिफिट्स बोलिए, उसका ध्यान से पहला देखिएगा normal psychology, psychology and development. Normal psychology होगा और डेवलपमेंट भी नॉर्मल होगा, ठीक है। स्टडी ऑफ, स्टडी ऑफ डिजीज, ठीक है। नेक्स्ट आपका बायोलॉजिकल प्रोडक्ट होगा। नेक्स्ट आपका जो फोर्थ नंबर है इम्यूनाइजेशन सेफ्टी, एंड लास्ट आपका केमिकल सेफ्टी टेस्ट। ये सारे के सारे आपको ट्रांसजेनिक एनिमल्स का क्या बेनिफिट्स बोलिए या फिर एडवांटेजेस बोलिए। क्वेश्चन नंबर 38 ध्यान से, जो कि आपके स्क्रीन पर है, कहता क्या है, ब्रि-, जो भी है इसको ध्यान से अंडरलाइन कर लीजिएगा। ये भी आपका VVI question में से एक है, 2023 के लिए काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन ये आ सकता है। Briefly describe the process of replication. Replication का जो प्रोसेस है क्या मेरे प्यारे दोस्त, ब्रीफली डिस्क्राइब, फिर से सुन लीजिए, रेप्लिकेशन का प्रोसेस को आपको ब्रीफली डिस्क्राइब करना है, जो कि देख सकते हो थोड़ा सा लॉन्ग क्वेश्चन है विथ डायग्राम, तो डायग्राम भी इसको याद रखेंगे, तो ध्यान से इसको पढ़िएगा, बहुत ही important Question में से एक है रेप्लिकेशन। आप फोटोकॉपी का नाम सुनो तो यही ये काम करने में मदद करता है रेप्लिकेशन आपका। तो रेप्लिकेशन एक प्रोसेस है, ठीक है। The process of replication starts from unwinding of two strand. जो प्रोसेस होता है रेप्लिकेशन का वो दो स्ट्रैंड को अनवाइंडिंग से स्टार्ट होगा, which will act as a template for the synthesis of new complementary strand. New complementary strands को लाने के लिए ये एक्ट और ये काम करेगा। और इसमें जो डीएनए होता है डिपेंड होता है, डीएनए पॉलीमराइज एंजाइम कैटलाइजेस द, और इसमें से कौन काम करता है, डीएनए पॉलीमराइज एंजाइम ये कैटलाइज को काम करता है पोलराइजेशन ऑफ डीऑक्सीन्यूक्लियोटाइड्स को, ठीक है, पोलराइजेशन करने में डीऑक्सीन्यूक्लियोटाइड्स को। नेक्स्ट आके आगे, आगे कहता है रेप्लिकेशन ऑकर्स एट, ध्यान से देखिएगा ये important Question है मेरे प्यारे दोस्त, ये एक आपका बहुत ही important Question है, तो इसको ऐसे मिस नहीं कीजिएगा, बार बार बता रहा हूँ, ठीक है। तो आगे कहता है क्या, तो जो आपका डीएनए है, replication occurs at a small opening of the DNA helix called as replication fork. और जो जहाँ पर रेप्लिकेशन होता है डीएनए हेलिक्स स्मॉल आपका ओपनिंग वहाँ पर होता है, उसका नाम एक खास दिया गया रेप्लिकेशन फोर्क, अंडरलाइन करके लिख लीजिएगा, ठीक है। DNA polymerase can catalyse polarisation only in one direction. और डीएनए जो आपका पॉलीमराइज होता है वो एक ही डायरेक्शन में ये काम कर सकता है, किस डायरेक्शन में, तो 5 टू 3, ठीक है, जो कि आपका ऊपर मैंने अभी बताया था। और ऐसे डायरेक्शन वाले को हम लोग कहते हैं कंटिन्यूअस रेप्लिकेशन, ठीक है।
इसी तरह दूसरा अगर देखा जाए तो एक आपका डिसकंटिन्यूअस होता है, ठीक है, डिसकंटिन्यूअस होता है रेप्लिकेटेड, जो कि आपका 3 से 5 के तरफ जाता है, थ्री इज टू फाइव के आपका स्ट्रैंड्स की तरफ जाता है। और ये याद रखिएगा जो डिसकंटिन्यूअस होता है स्ट्रैंड आपका कंटिन्यूअस और डिसकंटिन्यूअस दोनों में अंतर है, ठीक है। एक 3 से 5 जा रहा है, एक 5 से 3 जा रहा है, याद रखिएगा 3 से 5 और एक 5 से 3 दोनों में अलग अलग होते हैं, तो इसको याद रखिएगा, ठीक है। एक आपका कंटिन्यूअस बनेगा, वहीं दूसरा आपका डिसकंटिन्यूअस बनेगा। तो एक important Question में से एक है, इसको याद रखेंगे। लास्ट कहता है जो कि क्वेश्चन में ही फिगर भी आप इसका जरूर देख लेना, ठीक है। फिगर बनाओगे ना तो आपको काफ़ी ज़्यादा मार्क्स मिलने वाला है और मार्क्स कटने का चांसेस आपका कम बन जाता है। तो ये सारे के सारे फिगर में से देख करके एक बार ज़रूर बना लीजिएगा, और पीडीएफ है ही इसका। चलिए तो नेक्स्ट हम लोग अभी जो क्वेश्चन देखने वाले हैं उससे पहले यहाँ तक का रिकॉल करके चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की तरफ। फिगर जरूर बनाइएगा। 39 क्वेश्चन नंबर क्या कहता है, what are introns and exons, what are introns and exons, what process ensures a linear arrangement of amino acids although the genes are। कौन सा प्रोसेस आपको अमीनो एसिड्स का अरेंजमेंट में ऐसे मदद करता है। बहुत ही important Question है, ठीक है, बता दे रहा हूँ, बहुत ही important Question में से एक है, मिस मत कीजिएगा, ठीक है। और आंसर को स्टार्ट करते हैं तो कहता है eukaryotic gene is split into coding. Eukaryotic gene आपका जो होता है ना वो स्प्लिट होता है कोडिंग में। Eukaryotic gene split into coding and non coding sequence, दो चीज़ में टूट जाता है, कोडिंग और नॉन कोडिंग सीक्वेंस में, ठीक है। जब टूटता है तो जो कोडिंग सीक्वेंस को ही हम लोग कहते हैं एक्सोन्स, जो कोडिंग सीक्वेंस होता है उसी को हम लोग कहते हैं एक्सोन्स। और एक्सोन्स के बारे में तुम लोग को जाना था कि व्हाट आर एक्सोन्स, तो एक्सोन्स पता चल गया कि जो एक, अ, यूकैरियोटिक जीन होता है वो जब टूटेगा कोडिंग और नॉन कोडिंग सीक्वेंस में, तो जो कोडिंग होता है कोडिंग सीक्वेंस वही हम लोग का कहलाता है एक्सोन्स, ठीक है। नेक्स्ट आगे, exons are those which are expressed in the mature RNA. ध्यान से, एक्सोन्स होता है वैसा जो कि आपको एक्सप्रेस किया जाता है किसमें, मैच्योर आरएनए में, ठीक है। They are flanked by non coding sequence, और किसके द्वारा ये होता है, तो non coding sequence termed introns और इंटरवेनिंग सीक्वेंस, और इसी को हम लोग नाम देते हैं इंट्रॉन्स या फिर इंटरवेनिंग सीक्वेंस, ठीक है। जब हम लोग आरएनए को ऐसे एक्सप्रेस करेंगे ना फ्लैंक्ड और नॉन कोडिंग सीक्वेंस के साथ इमेच्योर मैच्योर में, तो आपको कहलाता है इंट्रॉन्स, ठीक है। Which do not appear in mature, mature और प्रोसेस्ड आरएनए। तो आगे जो है ना हमसे बोला गया था, आगे देखिएगा ध्यान से, वहां पे है स्प्लिसिंग इज द प्रोसेस, उसमें आपको प्रोसेस पूछा गया था ना, तो स्प्लिसिंग आपका प्रोसेस होता है जो कि अनवांटेड एमआरएनए रीजन को ऐसे क्या करता है, हटाता है और ज्वाइन करता है फंक्शनल रीजन से जो कि रिस्पॉन्सिबल होता है कोडिंग के लिए। तो तीनों चीज़ हम लोग समझ गए, एक्सोन समझ गए, ठीक है, इंट्रॉन समझ गए और स्प्लिसिंग जो उसका प्रोसेस है वो भी समझ गए। तो आई होप सो कि ये जो क्वेश्चन 39 में था कोई दिक्कत ना हो। क्वेश्चन नंबर लास्ट आज के इस वीडियो का 40, बिग बैंग थ्योरी से आप क्या समझते हैं, जो कि बहुत ही important Question है, बचपन में भी आप इसको पढ़े होंगे। आप बिग बैंग थ्योरी को एक्सप्लेन कीजिए।
वो कहता है what does the big bang theory explain to us, big bang theory को एक्सप्लेन कीजिए, ठीक है।
तो देख मेरे भाई, बचपन से आप लोग ये पढ़े होंगे बिग बैंग थ्योरी को, मैं उसको उतना समझाने वाला नहीं हूँ क्योंकि ये पहले भी हमारा, अ, तीन बार इसको मैंने एक्सप्लेन किया, तीन बार, ये चौथी बार हो जाएगी। तो बिग बैंग थ्योरी है, हम लोग को यही बताने की कोशिश करता है कि ओरिजिन जो हुआ ना, हमारा जो यूनिवर्स बना उसका ओरिजिन कैसे हुआ, वही इस चीज़ को इसको बताता है, ठीक है। ये फिर ये भी बताता है आपका, अ, सिंगुलर आपका ह्यूज एक्सप्लोजन का, जिसमें कि हाइड्रोजन और हीलियम फॉर्म्ड करता है कभी-कभी, उसका जो आपका गैस था वो कंडेंस हुआ ग्रेविटेशन के अंदर में, और फिर हमारा गैलेक्सीज वगैरह जो आज के दौर पर बना वो। तो इसीलिए मैं इसको तेज़ी से मैंने इसको एक्सप्लेन कर दिया। नेक्स्ट है हमारा 41 क्वेश्चन नंबर, बहुत इंपॉर्टेंट। 41 क्या कहता है, ध्यान से देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। When was the earth formed, what was its condition at that time. ये जो बिग बैंग थ्योरी है ना, उसी से रिलेटेड ये क्वेश्चन है, तो मिस मत कीजिएगा, ठीक है। बिग बैंग थ्योरी से रिलेटेड ये क्वेश्चन है, मिस मत कीजिएगा। आपका जो हमारा जो पृथ्वी है, हमारे जो अर्थ है वो कब बना और इसका कंडीशन उस टाइम पर कैसा था। तो देखिए हमारा जो अर्थ है ना, अनुमान लगाया गया, एक्यूरेसी के साथ साइंटिस्ट ने नहीं बताया, एक अप्रोक्स, अप्रोक्सीमेशन टाइम बताया है, एक अप्रोक्सीमेट, अप्रोक्सीमेट टाइम आपको बताया गया है, लेकिन एक्यूरेट टाइम नहीं बताया गया है। हमारा जो अर्थ है वो अप्रोक्स जो कह सकते हैं ना, suppose to be have been 4.5 billion years ago. कितना? 4.5 बिलियन, 4.5 बिलियन ईयर्स अगो का हमारा अर्थ बना हुआ है। At that time there was no atmosphere. उस टाइम पे हमारा जो अर्थ कैसा था तो उसका सुन लीजिए। जब अर्थ बना तो उस टाइम पे कोई भी एटमॉस्फेयर नहीं था अर्थ पे, ना तो वाटर वेपर था ना तो मीथेन था, सॉरी हाँ, तो हमारा उस टाइम पे कोई भी एटमॉस्फेयर नहीं था अर्थ पे, ठीक है। उसके बाद क्या कहता है, water vapour, methane, carbon dioxide and ammonium release from the molten mass cover the surface. उस समय क्या था अर्थ पे, तो सिर्फ और सिर्फ वाटर वेपर था, मीथेन था, कार्बन डाइऑक्साइड था, अमीनो था, जो कि आपका मोल्टेन मास से क्या हुआ था, रिलीज हुआ था। तो हमारा अर्थ कैसा था, तो कंप्लीटली कह सकते हैं लाइफलेस था, लाइफ तो पॉसिबल ही नहीं है भाई। चलिए आगे कहता है क्वेश्चन नंबर 42, ध्यान से देखिएगा। What changes took place on earth when life appeared on earth. क्या क्या चेंजेस, यहाँ से देखिए 40 क्वेश्चन नंबर आप कह सकते हो कि इंटरलिंक्ड क्वेश्चंस है, मिस मत कीजिएगा। क्या क्या चेंजेस हुआ जब ऐसे अर्थ पे लाइफ आया, क्या क्या चेंजेस आया, तो क्या कहता है, तो देखिए the UV rays from the sun broke up water into hydrogen and oxygen and the lighter H two escaped. UV rays जब ऐसे सन से आया तो वो ब्रोक किया किसको, वाटर को हाइड्रोजन ऑक्सीजन में, ठीक है, और lighter H two escaped. Oxygen combine कर गया आपका किसके साथ, अमोनिया के साथ, और मीथेन फ्रॉम वाटर, ठीक है, और सी ओ टू अदर्स, ये सारे के साथ। उसी के साथ जो आपका ओजोन लेयर है वो बना, ओजोन लेयर आपका फॉर्म हुआ, और जैसे जैसे ठंडा हुआ, as it cooled the water vapour fell as, uh, fell as rain, और जैसे जैसे ठंडा हुआ कंडेंस किया तो हमारा जो वाटर, वाटर वेपर है वो बारिश में, बारिश के रूप में ऐसे बरसने लगा। To fill all the depression and forms oceans, और पूरा का पूरा जो ओशियंस वगैरह को क्या किया, बनाया। अब लाइफ जो इस पे अपीयर्ड हुआ, life appeared five hundred million years after the formation of earth. क्या हमारा जो अर्थ है वो 4.5 बिलियन ईयर्स, अ, अगो पहले बना, लेकिन जो लाइफ जो इस पे आया ना वो अर्थ के बनने के 500 साल, 500 मिलियन ईयर्स पे ही आपका क्या हुआ, लाइफ इस पे आने लगा, ठीक है। अर्थ के बनने के 500 मिलियन ईयर्स बाद आपका इस पे लाइफ आया है, तो इसको याद रखेंगे कि important Question में से एक है। क्वेश्चन नंबर 43 VVI है, अंडरलाइन कर लीजिएगा। Write in brief about Louis Pasteur's experiments about evolution. Evolution का जो लुइस पास्चर ने जो है ऐसे अपना एक्सपेरिमेंट दिया था उसको ब्रीफली आप एक्सप्लेन कीजिए। बता दे रहा हूँ ना, VVI इसको है, टिक कर लीजिएगा, ठीक है। कहता क्या है, Louis Pasteur experiments demonstrated that life comes, comes only from pre existing life. देखिए सही बात है, लुइस पास्चर ने जो एक्सपेरिमेंट किया, हमारा लाइफ कैसे आता, हम लोग कैसे आते, हमारे पेरेंट्स से, हमारे, अ, मदर फादर से, वो लोग लिविंग थे तो हम लोग आए। तो वही कहा कि लुइस पास्चर का जो एक्सपेरिमेंट है ये समझाता है, ये हमें बताता है कि लाइफ तभी आ सकता है जब कोई लाइफ लिविंग बींग्स हो, एग्जिस्ट करे, ठीक है। वही चीज़ यहाँ पर लिखा हुआ है, Louis Pasteur experiments demonstrated that the life comes only from pre existing life. Pre existing life में तो लाइफ होगा तो आएगा। He showed that in pre-sterilized flask, life did not come from killed yeast. देखिए उसने, उन्होंने ये शो भी किया, एक फ्लास्क लिया, ठीक है, स्टरलाइज्ड फ्लास्क, उसमें से ये शो किया कि मरा हुआ ईस्ट से कुछ भी उसमें होने वाला नहीं है। जब मरा हुआ ईस्ट हम लोग, अ, एक्सपेरिमेंट में यूज़ किए तो उससे लाइफ कोई नहीं आ रहा है, ठीक है। While in flask open to air, लेकिन जब ऐसे फ्लास्क हवा में खोला गया, new living organism arose from the killed yeast. इसी तरीके से न्यू लिविंग ऑर्गेनिज्म क्या हुआ, किल्ड ईस्ट से अरोज हुआ, बड़ा हुआ, उत्पन्न हुआ। तो यही थे हमारे क्वेश्चन कि आपका लुइस पास्चर एक्सपेरिमेंट क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 44 क्या कहता है, what was the contribution of Oparin of Russia and Haldane of England regarding evolution. बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है, बहुत important Question में से एक है। और इसका PDF आप लोग जरूर से जरूर यार टेलीग्राम से ले लेना। टेलीग्राम से इसका PDF ले लोगे तो बहुत अच्छी बात है, नहीं लोगे तो और भी बहुत अच्छी बात है, आपका लॉस होने वाला है। तो आप contribution of Oparin of Russia और हाल्डेन और इंग्लैंड से आप क्या समझते हैं? देखिए both Oparin, Oparin of Russia and Haldane of England propose that the first form of life could have come from pre existing. ये बता चुके हैं, अभी थोड़ा देर पहले ही बताए थे लाइफ के बारे में। दोनों का एक ही मानना था कि जो लाइफ है वो सिर्फ और सिर्फ जो फर्स्ट फॉर्म उसका लाइफ है वो प्री एग्जिस्टिंग से ही आता है, ठीक है। Non living organic molecules example के तौर पर आरएनए, प्रोटीन एक्सेट्रा। आगे फिर कहता है and that form of life was
Preceded by chemical evolution, और वही जो फॉर्म ऑफ लाइफ है वो केमिकल इवोल्यूशन में आगे चेंज होता है। अब क्या कहने का मतलब, that is formation of diverse organic molecules from inorganic constituents. आपका क्या हुआ कि डाइवर्जेंस, बहुत सारा वैरायटी का लोग ऐसे इस पर उत्पन्न हुआ, डाइवर्स आपका आया, ऐसा नहीं कि सेम ही रह गया। तो ये सारी चीज़ों का फ़ायदा होता है। किस, किसने समझाया था, तो ये सब चीज़ आपको कंट्रीब्यूशन मिलता है ओपारियन, ठीक है, रसिया चाहे हाल्डन का इंग्लैंड का, regarding evolution. Next question number आते हैं 45 की तरफ। Explain homology and analogy with, with example. यहाँ पर होगा, ये विल नहीं है सो काट दीजिएगा, यहाँ पर विथ कर लीजिएगा, with example. Homology and analogy आपको एक्सप्लेन करना है विथ एग्जाम्पल, ठीक है, बहुत ही important Question है, अंडरलाइन जरूर कीजिएगा। Homology based on divergent evolution, homology किसके बेस पर होता है बउआ मेरे, तो डाइवर्जेंट इवोल्यूशन, ठीक है। हालांकि आपका जो एनालॉजी है वो रेफर करता है सिचुएशन एग्जैक्टली अपोजिट, इसका एकदम अपोजिट, ठीक है, डाइवर्जेंट का एकदम अपोजिट एनालॉजी। एग्जाम्पल के तौर पर sign of butterfly and birds look alike, जो साइन है जो बटरफ्लाई या बर्ड्स का अगर सिंबल जो बनता है तो दोनों का सेम ही बनता है, कह सकते हैं। They are automatically similar structures through the perform similar function, और सही बात है दोनों का फंक्शन भी सेम होता है, सिमिलर स्ट्रक्चर भी इसको आप कह सकते हो, दोनों का पंख भी वही है, उसका जो चोच होता है तो बटरफ्लाई के पास भी होता है। Analogous structure are result of convergent, देखिए डाइवर्जेंट का तो समझ गया, वही हाल पे आपका जो एनालोगस है वो आपका डाइवर्जेंट इवोल्यूशन पे आता है। Different structures evolving for the same function and thus having the similarity, और इसीलिए आपका एनालोगस में सिमिलरिटी देखने को मिलेगा। चलिए नेक्स्ट आगे कहता है क्वेश्चन नंबर 46, उम, आपका लास्ट वन का पहले का है, what do you mean by evolution by anthropogenic action. Anthropogenic action का इवोल्यूशन से आप क्या समझते हैं, एक important Question है। तो देखो मेरे भाई, एंथ्रोपोजेनिक एक्शन हम लोग को ये बताता है evolution is not a direct process in the sense of determine, determine, determinism. देखिए एंथ्रोपोजेनिक जो एक्शन है हम लोग को बताता है इवोल्यूशन डायरेक्ट नहीं हो सकता है, ठीक है। It is a stochastics process based on chance events in nature and chance mutation in organisms. Mutation chance वगैरह का है कि हाँ फॉर्मेशन होगा नहीं होगा। फॉर एग्जाम्पल के तौर पर excess use of herbicides, pesticides etcetera has only resulted in selection of resistance varieties in much lesser tonic scale. हम लोग क्यों यूज़ करते हैं भाई, पता ही है, एक्सेस हम लोग यूज़ करते हैं हर्बिसाइड्स वगैरह, पेस्टिसाइड्स वगैरह, तो यही इसका। तो बहरहाल हमारा जो क्वेश्चन है एंथ्रोपोजेनिक का एक्शन, इसको आपने देख लिया। लास्ट क्वेश्चन होगा हमारे प्यारे दोस्त इस वीडियो का,
हाँ, लास्ट ही क्वेश्चन है इस वीडियो का, 47 क्वेश्चन, 3 क्वेश्चंस जो कि लास्ट वीडियो में आने वाला है, मुझे पता है क्योंकि मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दिया था। 6 टू 9 क्वेश्चन को मैंने स्किप किया हुआ है और उसके बाद फिर ऐसे उसको क्वेश्चन को मुझे कराना है। तो लास्ट क्वेश्चन आज के इस वीडियो का कहता है what is the essence of Darwinian theory about evolution. आपको डार्विनियन थ्योरी के बारे में बताना है इसेंस, ठीक है। देखिए इसेंस क्या होता है ना, ध्यान से देखिएगा। The essence of Darwinian theory about evolution is natural selection. ये क्या था एक, तो नेचुरल सिलेक्शन हुआ। The rate of appearance of new forms is linked to life cycle of the span. और ये क्या से जुड़ा हुआ था, life cycle of the span. Microbes that divides fast have the ability to multiply and become millions of individuals within hours. Microbes के पास क्या होता है, एबिलिटी होता है कि वो डिवाइड करता है फास्टर और मल्टीप्लाई कर सकता है और मिलियंस ऑफ इंडिविजुअल्स कुछ घंटों में ही वो बन सकता है। तो ये हमारा फॉर्म था एवोल्यूशन का और यही चीज़ हम लोग को कहलाता है क्या, डार्विन थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन। तो हमारे प्यारे दोस्त, जो हमारा 50 क्वेश्चन का टारगेट था ना, हमारे प्यारे दोस्त जो 50 क्वेश्चन का टारगेट था ना, वो कह सकते हैं कि अब पूरा हो चुका है, क्योंकि 47 क्वेश्चंस हमने देख लिए हैं, बचा है 6 क्वेश्चन ओवरऑल, 6 क्वेश्चन जो कि अगले वीडियो में मोस्ट प्रोबेबली आपका देखने को मिल जाएगा। उसके बाद महासंग्राम वीडियो होने वाला है।
तो प्यारे दोस्तों, आपने जो अभी देखा हाँ Biology का, अब बारी हमारी केमिस्ट्री का जो कि आपके स्क्रीन पर दिख रहा है। इसके भी हम लोग मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों ही PDF के साथ इसको देखेंगे और क्वेश्चन अभी इसको कवर अप करेंगे। यहाँ तक देख चुके हो तो बस थोड़ी देर और बैठ जाओ, मुश्किल से 40 से 45 मिनट और लगेगा, केमिस्ट्री भी ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद आप लोग अपना देख लेना, कहीं से मिला लेना। तो चलते हम लोग अपने क्वेश्चन की तरफ केमिस्ट्री का, जो कि बहुत ही important Question हो सकता है, हो सकता है क्या होगा ही। तो इतना देर से क्लास जो चल रहा है उसको थक भी गए, एनर्जी भी लॉस है। तो बहरहाल पहला क्वेश्चन जो कि आपके स्क्रीन पर है केमिस्ट्री का, ध्यान से और पूरा देखिएगा, उसके बाद ऐसे आप लोग PDF टेलीग्राम से इसका ले सकते हैं। तो चलिए पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर केमिस्ट्री का, ध्यान से देखिएगा।
प्रश्न नंबर 1, उत्तर भी के साथ देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 1 आपके स्क्रीन पर, इलेक्ट्रोड विभव के लिए नर्न्स्ट समीकरण लिखिए। एक important Question है, इलेक्ट्रोड, इलेक्ट्रोड विभव के लिए नर्न्स्ट समीकरण, ठीक है, एक VVI question है, 2 नंबर और 5 नंबर में पूछता है। तो चलिए, एकल इलेक्ट्रोड या ऊर्ध्व सेल का विभव सेल में आयन के सांद्र पर निर्भर करता है, ठीक है, ये तो हम लोग जानते हैं। इस संबंध में नर्न्स्ट ने एक समीकरण प्रस्तुत किया जिसे नर्न्स्ट का समीकरण कहते हैं। नर्न्स्ट का समीकरण निम्न प्रकार से लिखा जाता है। देखिए अर्न्स्ट समीकरण E equals to E dot E equals to E dot minus two point three zero three R T by N F log K, ठीक है। आप सभी का मान यहाँ देख लीजिए, जहाँ पर कैपिटल ई जो कि हमारा इलेक्ट्रोड विभव है, ई डॉट हमारा इलेक्ट्रोड का मानक है, मानक विभव है, आर हमारा गैस स्थिरांक है, टी हमारा केल्विन है जो कि टेम्परेचर है, एन हमारा आयन की संयोजकता है, एफ हमारा फराडे है, के हमारा अर्ध सेल का अभिक्रिया का साम्य स्थिरांक है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ।
फ्राइडलिक अधिवेशन समीकरण के स्थिरांक के और एन की गणना कैसे करेंगे? बहुत important Question है, ये एक VVI question है, याद रखिएगा VVI question है। तो चलिए आंसर क्या कहता है, फ्राइडरिक अधिश-, अधिशोषण फ्राइडिल फ्राइडलिक अधिशोषण समीकरण के अनुसार x बटे एम बराबर के पी एल बटे एन होता है, ठीक है। दोनों ओर लॉरिथियम लेने पर लॉग x बटे एम बराबर लॉग के प्लस वन बाई एन हो जाएगा, ठीक है, और प्लस इंटू लॉग पी हो जाएगा। तो आगे कहता है लॉग x बटे एम और लॉग पी के बीच ग्राफ खींचने पर एक सरल रेखा प्राप्त होती है। इस रेखा को हम लोग लॉग एक बटे एन तथा वाई अक्ष पर इंटरसेप्ट लॉग के के मान को बतलाता है, ठीक है, ये हम लोग को पता है। अतः स्लोप और इंटरसेप्ट के मान से के और एन के मान की गणना की जा सकती है। समझ गए। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। ठीक है, कहता है निम्न में किस प्रकार का कोलाइडी विलयन बनता है? कोलाइडी विलयन बनता है, निम्न में किस प्रकार का कोलाइडी विलयन बनता है? पहला जो है गंधक के वाष्प को ठंडे जल में प्रवाहित किया जाता है तब क्या बनता है? अंडे की सफ़ेदी को जल के साथ मिलाया जाता है तब क्या बनता है? साबुन का विलयन। तो ये तीनों का, तो पहला देख लीजिए मैक्रोमोलिकुलर, मैक्रोमोलिकुलर क्योंकि गंधक के अणु संगुति संग, संगुणित होकर कोलाइडी विलयन बनाते हैं, ठीक है। दूसरा, दूसरा भी मैक्रोमोलिकुलर बनता है, क्यों? क्योंकि अंडे की सफ़ेद में उपस्थित प्रोटीन मैक्रोमोलिक्यूल होते हैं जो जल में विलय होते हैं। तीसरा एसोसिएटेड होता है, क्यों? क्योंकि साबुन के R C double O ion संगुणित होकर मिसिलेज बनाते हैं। कोई दिक्कत? चलिए आते हैं next question number, question number four के तरफ मेरे प्यारे दोस्तों। कहता है फेन उत्प्लावन विधि, फोर्थ फ्लोटेशन प्रोसेस का सिद्धांत लिखे और इस विधि से किस प्रकार के अयस्क का सांद्रण किया जा सकता है। एक important Question है, ठीक है, एक बहुत important Question है मेरे प्यारे दोस्त। फोर्थ फ्लोटेशन मेथड बहुत बार Exam में पूछा गया, आप देख लेना उठाकर। तो कहता है, ध्यान से देखिएगा, यह विधि इस सिद्धांत पर आधारित है कि सल्फाइड अयस्क के कण पानी की अपेक्षा तेल के द्वारा अधिक भीगते हैं, जबकि आधार्थी यानी कि गैंग के कण तेल की अपेक्षा पानी से अधिक भीगते हैं। अतः जब तेल मिश्रित पानी में अयस्क के चूर्ण को डालकर उसमें हवा का झोंका प्रवाहित किया जाता है तो अयस्क के कण फेन के साथ ऊपर चले आते हैं, जबकि आधार्थी यानी कि गैंग कण के पानी के साथ नीचे ही रह जाते हैं। इस विधि से सल्फाइड अयस्क जैसे PbS, zinc blende, ZnS, copper pyrite, CuFe2 आदि का सामान्य किया जाता है। चलिए क्वेश्चन आते हैं फाइव की तरफ।
निक्षालन क्या होता है, यानी कि निक्षालन क्या होता है, निक्षालन के द्वारा कौन सा अयस्क सांद्रित किया जाता है। तो निक्षालन हमारा एक प्रक्रिया है, यानी कि लीचिंग हमारा एक प्रक्रिया है जिसमें किसी खास अयस्क को विशेष रूप से चुने हुए उपयुक्त विलायक क्षार या किसी दूसरे अभिक्रमक में घुलाया जाता है। विलायक में केवल अयस्क घुलता है, अशुद्धियाँ नहीं। उदाहरण, बॉक्साइट अयस्क के चूर्ण को NaOH के साथ NaOH के सामुद्र विलयन के साथ निक्षालित करने पर Al2O3 घुसा घुलाकर सोडियम एल्यूमिनेट बनता है। अशुद्धियाँ बिना घुले ही अवशिष्ट के रूप में रह जाती हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। S I F two six ज्ञात है लेकिन S I C L two six नहीं, क्यों? देखिए इसके दो कारण हैं, ठीक है, इसका दो कारण है, दो मुख्य इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। तो कौन कौन देखिएगा ध्यान से। पहला, Cl की अपेक्षा F का आकार छोटा होता है, ठीक है, Cl जो होता है ना वो F के तुलना में थोड़ा सा छोटा होता है, इसीलिए S I F two silicon जो है वो स्टेरिक रिपल्सन क्रिएट करता है, कम क्रिएट करता है S I C L two के अपेक्षा में। कोई दिक्कत? चलिए नेक्स्ट, S I C L की तुलना में एस I F बंध छोटा होता है, क्यों? बॉन्ड छोटा और क्यों? तो ऐसा इसलिए होता है, एफ इलेक्ट्रॉन की निर्जन झो निर्जन जोड़ी का इंटरेक्शन एस I के साथ अधिक होता है। कोई दिक्कत? चलिए क्वेश्चन नंबर आते हैं सेवन की तरफ। नाइट्रोजन अणु के अत्यंत क्रम क्रियाशील होने का कारण लिखिए। बहुत ज़्यादा जो नाइट्रोजन जो अट्रैक्टिव होता है, रिएक्टिव होता है, उसका कारण लिखिए। नाइट्रोजन अणु के अत्यंत परमाणु के बीच त्रिबंध एन डबल बॉन्ड एन होता है, इसलिए एन टू का बंध एन टू का बंध यानी कि बॉन्ड नियोजन ऊर्जा बॉन्ड डिसोसिएशन अधिक होता है, अतः नाइट्रोजन बहुत ही कम क्रियाशील होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट के तरफ। हैलोजन की अपेक्षा इंटर हैलोजन अधिक क्रियाशील होता है, क्यों? ये एम वी वी आई है, ये एम वी वी आई है, ठीक है, ये बहुत important Question में से एक है, इसको जरूर अट्टा मारेंगे। तो इसका भी कारण होता है, इसका कारण होता है इंटर हैलोजन में ए एक्स यानी कि ए एक्स बंधन हैलोजन एक्स टू के एक्स बॉन्ड एक्स बंधन की अपेक्षा निर्बल होता है, ठीक है, क्योंकि असमान परमाणुओं के ऑर्बिटलों के बीच होने वाला अतिव्यापन सम, समान परमाणु के ऑर्बिटलों के बीच होने वाले अतिव्यापन की तुलना में क्रम प्रभावी होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। ये एक बहुत important Question है जो कि आप क्वेश्चन बैंक क्वेश्चन पेपर कुछ भी उठा के देखो उसमें ये क्वेश्चन मिलेगा। H two S O four की अपेक्षा परक्लोरिक अम्ल अधिक शक्तिशाली होता है, क्यों? बहुत important Question बता दे रहा हूँ। परक्लोरिक अम्ल
H C L O four में क्लोरीन की ऑक्सीकरण संख्या 7 होती है, जबकि H two S O four S की ऑक्सीकरण संख्या 6 होती है। अतः एच सी एल ओ फोर और सी एल ओ थ्री भाग ओ एच बंध, अ, बॉन्ड को क्रिएट करते हैं, इसीलिए H two S O four की अपेक्षा अधिक सरलता से तोड़कर प्रोटॉन मुक्त करता है, इसीलिए हमारा एच सी एल ओ फोर आपका अधिक शक्तिशाली होता है। कोई दिक्कत? चलिए क्वेश्चन नंबर 10 जो कि लास्ट क्वेश्चन होगा इस वीडियो का, संक्रमण तत्वों के तीसरे और चौथे श्रेणी के तत्वों के गुणों में समानता क्यों पाई जाती है? चलिए ऐसा इसलिए होता है, ध्यान से देखिएगा। तीसरे श्रेणी में लैंथेनम के बाद लैंथेनाइड संकुचन होती है, याद रखिएगा तीसरे श्रेणी में लैंथेनम के बाद लैंथेनाइड की संकुचन होती है, जिसके फलस्वरूप तीसरा और चौथा श्रेणी के संगत तत्वों के आकार लगभग समान रहते हैं। यही कारण है कि संक्रमण तत्वों के तीसरे और चौथे श्रेणी के तत्वों के गुणों में समानता पाई जाती है। तो मेरे प्यारे दोस्तों आपके स्क्रीन पर है, कहता है क्वेश्चन नंबर 11, ध्यान से देखिएगा, T I H two O whole six का पावर थ्री प्लस, ठीक है, रंगीन होता है, कलर रंगीन होता है, जबकि A C H two O six का पावर थ्री प्लस रंगीन नहीं होता। यहाँ पर आपका नहीं छूट गया, ठीक है, तो आंसर इसका देना है क्यों। तो देखिए ऐसा इसलिए होता है कि टी आई थ्री यानी कि आयन में थ्री प्लस में एक थ्री डी इलेक्ट्रॉन होता है जो ऊर्जा का अन्वेषण कर टी टू जी से ई जी में जाता है, इसीलिए T I H two O whole six रंगीन होता है, जबकि S C three plus ion के डी ऑर्बिटल में एक भी इलेक्ट्रॉन नहीं होता, इसीलिए यह रंगीन नहीं होता है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर हम लोग 12 की तरफ। कहता है C U C L four two minus का अस्तित्व है लेकिन C U L four two minus का नहीं है। ठीक है, ध्यान से देखिए, कंफ्यूज मत होइएगा, यहाँ सी यू सी एल फोर है, इसमें सिर्फ सी यू एल फोर है, इसमें सी यू सी एल फोर है, याद रखिएगा। तो चलिए कहता है इसका कारण यह है कि सी एल की तुलना में एल का आकार बहुत बड़ा होता है, इसलिए कॉपर इस स्थिति में नहीं होता कि वह चार बड़े परमाणु को संभाल सके, अतः C U L four two plus two minus ion का अस्तित्व नहीं होता है। चलिए ठीक है, क्वेश्चन नंबर हम लोग 12 की तरफ, 13 की तरफ। कहता है निम्नलिखित जटिल यौगिकों का आईयूपीएसी नेम। देखो ये मैंने सिर्फ क्वेश्चन दिखाने के लिए मैंने इसको इंक्लूड किया है, जो क्वेश्चन नंबर 13 है ना, जो क्वेश्चन नंबर 13 है इसको मैंने सिर्फ और सिर्फ दिखाने के लिए इंक्लूड कर लिया है, इसको याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 13 को सिर्फ और सिर्फ दिखाने के लिए मैंने इसको इंक्लूड कर लिया है। जो आईयूपीएसी नेम है ना, इसका, इसका एक स्पेशल वीडियो आएगा आईयूपीएसी नेम का, जितना भी आईयूपीएसी नेम का होगा ना सारे के एक आईयूपीएसी नेम का एक स्पेशल वीडियो आएगा, उसके लिए आप लोग निश्चिंत रहें। 50 आईयूपीएसी नेम वाले क्वेश्चंस आएंगे, वो कराएंगे, इसलिए 13 क्वेश्चन नंबर आपका स्पेशल है, उसके लिए टाइम लगेगा। चलिए क्वेश्चन आते हैं हम लोग अब 14 की तरफ। कहता है 0 एवं एम डाइक्लोरोबेंजीन की अपेक्षा पी डाइक्लोरोबेंजीन का द्रवणांक अधिक और विलेयता कम क्यों होता है? तो चलिए कहते हैं पी डाइक्लोरोबेंजीन एवं जीरो एवं समानवी समानवी से अधिक समिति सममित है, जिसके क्रिस्टल लैटिस में यह सघन रूप से व्यवस्थित होता है, अतः इसमें शेष दोनों समा, समायती की तुलना में अंतर अणु अणुक आकर्षण का बल अधिक होता है। पदार्थ के घुलने या पिघलने के समय क्रिस्टल लैटिस टूटता है, इसलिए पी समायवती के घुलने पर पिघलने के समय अधिक ऊर्जा की आवश्यकता होती है। यह कारण है कि पी समायवती का द्रव द्रवांक जीरो एवं एम समायती की अपेक्षा अधिक और विलेयता कम होती है। ठीक है, चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की तरफ। इसमें भी वही है, निम्न यौगिकों के आईयूपीएसी नेम लिखे। इसका भी आपका बेहतरीन क्वेश्चन है और इस पर भी आपको ढेरों क्वेश्चंस मैं आपको बताऊंगा। बहरहाल इसमें बस ये छः क्वेश्चन है, छः क्वेश्चन का यहाँ पर आपका दिया हुआ आईयूपीएसी नेम यहाँ पर। तो चलिए इसको देख लीजिए, जल्दी जल्दी कर लेते हैं। C H three C H C L C H B R C H three two bromo three chlorobutane. ठीक है, इसी तरीके से सारे के यहाँ पर आईयूपीएसी नेम दिए हुए हैं। छह का आप इसको जरूर से जरूर देख लेंगे जब पीडीएफ आप इसका ले लोगे। क्वेश्चन नंबर हम लोग सिक्सटीन की तरफ। निम्न यौगिक से एक आयोडोब्यूटेन बनाने के लिए समीकरण लिखे। One butanol, one chlorobutane, bute but but one ene. ठीक है, इससे आपको बनाना है तो सारे से ब्यूटनॉल से आपका यहाँ पर C H three C dot C H two dot C H two dot C H two O H plus H I. जब हीट इसको करेंगे तो C H three C H two dot C H two plus H two में ये टूट जाएगा। ठीक है, दूसरा है आपका नीचे दिया हुआ है वन क्लोरोब्यूटेन से। ठीक है, तो यहाँ पर आपका वन क्लोरोब्यूटेन से ब्यूट वन इन से भी यहाँ पर आपका बना हुआ है। ये सारे क्वेश्चन आप जरूर से जरूर ऐसे करेंगे। और हाँ, एक बात और, इसमें से आपका ये ऑप्शन में आता है, जो थर्टीन नंबर क्वेश्चन था और सिक्सटीन नंबर, ये सारे ऑप्शन में आते हैं, तो दोनों में से कोई एक आता है। चलिए सेवेंटी नंबर, अल्कोहल और के एल के बीच होने वाली प्रतिक्रिया में H two S O four का उपयोग नहीं किया जाता है, ऐसा क्यों? तो देखिए ऐसा इसलिए होता है ना, ध्यान से देखिएगा, अल्कोहल से एल एल्काइल बनाने में के एल के साथ H two S O four का उपयोग नहीं किया जा सकता है, क्योंकि H two S O four K L को एच आई में बदल देता है। ठीक है, के एल को एच आई में बदलता है और फिर उसे आयोडीन में बदल आयोडीन में ऑक्सीकृत कर देता है, इसीलिए हम लोग ऐसा इस्तेमाल नहीं करते हैं। तो आंसर आप इसका समीकरण देख सकते हो, K L plus H two S O four को अगर हम लोग मिलाते हैं तो K H S O four plus H I को ऐसे बनाता है, two H I plus H two S O four I two plus two H two S O plus S O two में ये कन्वर्ट कर देता है। चलिए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर एटीन की तरफ। प्रोपेन के विभिन्न डाईहैलोजन व्युत्पन्न का संरचना सूत्र लिखे, प्रोपेन के। ठीक है, प्रोपेन के, तो प्रोपेन का यहाँ पर आप देख सकते हैं संरचना सूत्र यहाँ पर लिखा हुआ है प्रोपेन का। पहला देखिए C H two C H two C H two, ठीक है,
और सी एल, इसमें भी है सी एल, इसमें भी है सेम, इसमें भी है, तो ये सारे के सारे प्रोपेन के हैं, आप इसको देख लेंगे। क्वेश्चन नंबर 19 देखिए, फ्रियॉन 12 डीडीटी, ध्यान से फ्रियॉन 12 और डीडीटी कह रहा है, ये जो बार बार फ्रेम रेट का प्रॉब्लम है ना, ये मोबाइल से ही शूट होता है, इसके लिए माफ़ी चाहेंगे, दिक्कत होता है, लैपटॉप वगैरह नहीं है इसके लिए बहुत ज़्यादा दिक्कत है, तो आप लोग बस ऐसे एडजस्ट करना, कोशिश करेंगे धीरे धीरे, क्योंकि देखिए यूट्यूब से अगर देखा जाए तो पिछले 4-5 साल से यूट्यूब पर काम कर रहे हैं, कोई भी इनकम नहीं है, एक, एक पैसा भी जिसको बोलते हैं ना वो भी इनकम नहीं है, तो इसीलिए बस अपना बस लगे रहते हैं पैशन के थ्रू, बाकी तो अपना फल वो ऊपर वाला देख रहा है, तो कह रहा है इसीलिए थोड़ा सा दिक्कत है और मोबाइल से ही काम चलता है, सब कुछ एडिटिंग अपलोडिंग, अ, सब कुछ इसी से होता है। तो खैर चलिए, इसलिए बार बार दिक्कत हो रहा है आपका फ्रेम रेट वगैरह में। कहता है फ्रियॉन 12 डीडीटी कार्बन, अ, टेट्राक्लोराइड एवं आयोडोफॉर्म के उपयोग लिखे, सारे के उपयोग है। तो फ्यूजन 12 का इसका उपयोग निम्न कार्यों में किया जाता है, तो कौन कौन कार्यों में देख लीजिए यहाँ पर, पहला कार्य यहाँ पर देख लीजिएगा, टूल्स मेरा फिर से गायब हो गया था अगेन, चलिए इसको लिया गया। तो कहता है क्या है, देखिए फ्यूजन 12 का यूज रेफ्रिजरेटर एवं एयर कंडीशनर में शीतकारक के रूप में होता है, ठीक है, पता ही आपको। दाढ़ी बनाने की क्रीम में, कीटनाशक आदि में किया जाता है फ्यूजन 12 का। डीडीटी का इसका उपयोग कीटनाशक के रूप में किया जाता है। इसके उपयोग के कारण मलेरिया भारत में लगभग खत्म हो चुका है, लेकिन कुछ विकसित देशों में इसके उपयोग पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। हाँ, ये जितना अच्छा है दोनों उतना ही हानिकारक भी है, ठीक है। आगे देखिएगा, कार्बन टेट्राक्लोराइड, इसका उपयोग तेल, वसा, रेजिन आदि के लिए विलायक के रूप में किया जाता है। पायरीन के नाम से इसका उपयोग आग में रोकने में किया जाता है, ठीक है। तो ये तीनों का हमारा जो उपयोग था बता दिया गया, ठीक है। नेक्स्ट लास्ट है, इसका उपयोग क्लोरोफॉर्म बनाए तथा औषधि के निर्माण में किया जाता है। आयोडोफॉर्म घाव के ड्रेसिंग में इसका उपयोग भी किया जाता है। तो ये भी आयोडोफॉर्म वगैरह का यूज आपका जो हमारा सारे का उपयोग क्वेश्चन आपसे पूछा था कि फिजो, फिजॉन 12 डीडीटी कार्बन टेट्राक्लोराइड एवं आयोडोफॉर्म, तो सभी का मैंने उपयोग आपको बता दिया। तो ये थे हमारे 19 क्वेश्चन। चलिए 20 नंबर क्वेश्चन को फिनिश करते हैं। कहता है लगभग समान आवणिक द्रव्यमान वाले हाइड्रोकार्बन की अपेक्षा अल्कोहल जल में अधिक क्ले होता है, क्यों, व्याख्या कीजिए। तो ऐसा इसलिए कि इसका आंसर आप जब देखोगे तो अल्कोहल जल के साथ हाइड्रोजन बंध बनाते हैं, हाइड्रोजन बॉन्ड बना लेता है और जल के अणुओं के बीच बने हाइड्रोजन बंध को तोड़ देता है, इसीलिए वे जल में विलय होते हैं। हाइड्रोजन कार्बन ऐसे करने में सक्षम नहीं होते, इसलिए वे जल में अविलय होते हैं, ठीक है। जो कि यहाँ पर उसका आप रिएक्शन भी देख सकते हो, उसका आप बनाना चाहो तो बना सकते हो। कह रहा है, और ध्यान से वीडियो पर आ चुके हो, पूरा देखना, पूरा वॉच करके ही जाना।
उन सभी ईंधनों के आईयूपीएसी नाम एवं संरचना सूत्र लिखे जिनका अणुसूत्र C H four one zero O होता है। सभी के आईयूपीएसी नेम और संरचना सूत्र लिखना है। तो मेरे प्यारे दोस्त, सभी में ज़्यादा से ज़्यादा तीन होता है तो आप तीनों को लिख देना। C H three O C H two C H three methoxy propane C H three dot C H two into O into C H two C H three ethoxy ethane. ठीक है, तीसरा C H three C H C H three two methoxy propane O C H three. चलिए मेरे प्यारे दोस्त, आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू की तरफ। आप दो पेंटनोन में कौन कैसे विभेद करेंगे? दो पेंटनोन में आप कैसे विभेद कर सकते हैं? तो देखिए, दो पेंटनोन आयोडोफॉर्म परीक्षण देता है जबकि तीन पेंटनोन यह परीक्षण नहीं देता है। सिंपल सी बात है। तो यहाँ पर आप उसका समीकरण भी देख सकते हैं मेरे प्यारे दोस्त। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री की तरफ। कहता है बिना अवकारक का उपयोग किए आप फॉर्मल्डिहाइड से मिथनॉल कैसे बनाएंगे? बिना अवकारक का यूज किए, एक important Question है मेरे प्यारे दोस्त, VVI question है। चलिए कहता है कैनिजारो अभिक्रिया के द्वारा हम लोग बिना अभिकारक तो कैनिजारो अभिक्रिया, कैनिजारो आप पढ़े होंगे, कैनिजारो रिएक्शन, कैनिजारो अभिक्रिया के द्वारा फॉर्मल्डिहाइड की अभिक्रिया सांद्र 50% एन ए ओ एच विलयन के साथ कराने पर मेथनॉल बनता है। एन ए ओ एच अवकारक नहीं है, ठीक है। किसके द्वारा? तो कैनिजारो रिएक्शन के द्वारा बना सकते हो। तो two H C H O N A O H fifty percent तो बनेगा methanol plus H C H C O N A. चलिए मेरे प्यारे दोस्त, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर की तरफ कहता है मेथनोइक अम्ल यानी कि मेथनॉल, मेथनोइक एसिड के एक ऐसे गुण का उल्लेख समीकरण के साथ करें। समीकरण देना है इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसमें यह इथेनॉल अम्ल से भिन्नता दिखलाता है। तो मेरे प्यारे दोस्त, मेथ मेथनोइक अम्ल अवकारक के ऐसा व्यवहार करता है, यह अम्लीय पोटेशियम परमैंगनेट के गुलाबी रंग के विलयन को रंगहीन कर देता है, जबकि इथेनॉल अम्ल ऐसा नहीं करता है। याद रखेंगे। आगे कहता है इसका समीकरण five H C O H plus two K M N O four plus three H two S O four K two S O four plus two M N S O four plus H two O plus five C O two. ठीक है मेरे प्यारे दोस्त, आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव की तरफ। प्रोपाइल एमीन का क्वथनांक ट्राइमिथाइल से अधिक होता है जबकि दोनों का द्रव्यमान बराबर है, कारण बताएं क्यों ऐसा होता है मेरे प्यारे दोस्त। तो ऐसा इसलिए होता है ना कि एन प्रोपाइल एमीन, देखिए N propyl amine C H three C H two C H two N H two में एन परमाणु पर दो हाइड्रोजन परमाणु है। देख लो एन परमाणु पर दो हाइड्रोजन है, एन पर यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे प्यारे दोस्त दो हाइड्रोजन है, ठीक है। इसीलिए इनमें इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन जो बॉन्ड होता है वो पाया जाता है, इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन, हाइड्रोजन बॉन्ड बनता है, जिसके कारण इसका क्वथनांक बढ़ जाता है। ट्राईमिथाइल अमीन सी एच थ्री का होल थ्री एन एक टर्शियरी अमीन है और इनमें एन परमाणु पर हाइड्रोजन परमाणु नहीं है, अतः इसमें हाइड्रोजन बंधन नहीं पाया जाता है, इसलिए इसका क्वथनांक एक प्रोपाइल अमीन से कम होता है मेरे प्यारे दोस्त। चलिए क्वेश्चन नंबर 26, आपको रिएक्शन को कंप्लीट करना है, ठीक है, ध्यान से। चार रिएक्शन दिया हुआ है, निम्न अभिक्रियाओं में ए, बी और सी की पहचान करें। चलिए, तो कहता है C H three C H two L, A आपका क्या होगा, बी आपका क्या होगा, सी आपका क्या होगा, ठीक है। आंशिक जल अपघटन में तो एन ए सी एन है, दूसरा ओ एच माइनस और N A O H plus B R two, ठीक है। तो ये क्वेश्चन जब पी डी एफ लोगे तो इसको जरूर से जरूर देख लेंगे। और इस तरीके का क्वेश्चन के लिए मैंने वादा किया है कि आपका एक स्पेशल वीडियो आने वाला है जिसमें कि टोटल 50 क्वेश्चंस आईयूपीएसी नेम के साथ भी मैं उसको इंक्लूड करूंगा। चलिए क्वेश्चन में आते हैं 27 की तरफ। मेरे प्यारे दोस्त कहता है ग्लाइसिन ज्यूटरीन के रूप में रहता है जबकि ओ एवं पी एम एमिनोजुबा, एमिनोबेजोइक अम्ल नहीं है। व्याख्या करें ऐसा क्यों होता है। देखिए ओ एवं पी में एमिनोबेंजोइक अम्ल में एन एच टू पर उपस्थित इलेक्ट्रॉन की निर्जन जोड़ी बेंजीन वलय की ओर खिसकता है। बेंजीन जो होता है ना उसकी तरफ खिसक जाता है, क्या, इलेक्ट्रॉन का जो जोड़ी है उसका। इसके कारण सी डब्ल्यू एच का अम्लीय प्रकृति और एन एच टू की भस्मीय प्रकृति में कमी होती है, ठीक है। इसीलिए निर्बल अम्लीय मूलक C W H H plus ion को निर्बल भस्मीय मूलक एन एच टू को स्थानीय स्थानांतरित नहीं कर पाता है, अतः ओ एवं पी एमिनो बेंजोइक अम्ल ज्यूटरीन के रूप में नहीं रहता है, ठीक है मेरे प्यारे दोस्त, ऐसा इसलिए कारण होता है क्यों। चलिए क्वेश्चन नंबर 28, न्यूक्लियोसाइड से आप क्या समझते हैं? आरएनए के चार कार्यों का उल्लेख करें। रट्टा मार के जाइएगा, रट्टा मार के जाइएगा। 2023 में Exam जब भी दोगे वीवीआई है। आरएनए डीएनए का ये बहुत important Question है, ठीक है। न्यूक्लियोसाइड जब मैंने Exam दिया था तो सेम क्वेश्चन यही था, सेम टू सेम क्वेश्चन यही था, न्यूक्लियोसाइड और आरएनए के चार का, कार्यों का उल्लेख करें। तो देखिए न्यूक्लियोसाइड में न्यूक्लिक एसिड के केवल दो मूल अवयव पेंटोज शुगर और नाइट्रोजनियस बेस होता है, हम लोग को मालूम है, ठीक है। चलिए आरएनए के चार प्रमुख कार्य क्या होता है, तो देखिए आरएनए प्रोटीन के संश्लेषण को नियंत्रित करता है या उत्प्रेरक के ऐसा कार्य करता है, या कभी-कभी आरएनए और डीएनए संश्लेषित करता है। नेक्स्ट, कुछ वायरस में यह हेरिडेटरी अवयव भी होता है। तो मेरे प्यारे दोस्त ये था क्वेश्चन नंबर 29, प्रोटीन का डेंटुरेशन क्या है? प्रोटीन का डेंटुरेशन आपको बताना है। तो मेरे प्यारे दोस्त प्रोटीन के घुलनशील रूप, घुलनशील रूप जैसे ग्लोबुलर प्रोटीन <clears throat> ग्लोबुलर प्रोटीन को जब गर्म किया जाता है या खनिज अम्ल क्षार आदि के साथ अभिक्रिया कराई जाती है तो प्रोटीन का स्कंद या अवक्षेपण होता है। यह प्रोटीन के जैविक सक्रियता को समाप्त कर देता है, इसे प्रोटीन का डेन्यूट्रेशन कहते हैं। जब जैविक क्षमता को समाप्त कर दिया जाएगा प्रोटीन का, किसी भी घुलने वाले प्रोटीन को, तो उसको हम लोग डेन्यूट्रेशन कहते हैं प्रोटीन का, ठीक है। उदाहरण के तौर पर दूध को जब नींबू के रस के साथ गर्म किया जाता है तो पनीर बन जाता है, फाड़ दिया जाता है। तो मेरे प्यारे दोस्त आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी की तरफ। बहुलक पॉलीमर तथा एकलक मोनोमर क्या है, यानी कि पॉलीमर तथा मोनोमर क्या है, एक इंपॉर्टेंट और वीवीआई दोनों में डिफरेंस भी आपसे पूछ सकता है। तो पॉलीमर अनेक छोटे छोटे सरल अणुओं समान या भिन्न के नियमित तरीके से परस्पर संयुक्त होने से जो वृहत अणु बनता है उसे बहुलक कहते हैं, जैसे पॉलीथीन, पॉली, पॉलीविनाइल क्लोराइड, नाइ, नाइलॉन 66 इत्यादि। तो मेरे प्यारे दोस्त अभी फिर से जो आपने देखा होगा बीच में जो प्लीज़ ओपन द डोर, ये मेरे घर का मेन बेल है, तो कोई होंगे बाहर तो उसका आपको साउंड मिला होगा, इसके लिए माफ़ी चाहेंगे। आगे कंटिन्यू करते हैं। तो ये हमारा था पॉलीमर। नेक्स्ट है हमारा मोनोमर। मोनोमर छोटे छोटे सरल अणु जिनसे बहुलक का निर्माण होता है एकलक कहलाता है, जैसे इथीन, मिथाइल क्लोराइड इत्यादि एकलक के उदाहरण है। तो ये सारे के सारे मेरे प्यारे दोस्त, और ये जो थर्टी क्वेश्चन नंबर है ना, ये पिछली वीडियो में मैंने कवर अप करा दिया था, मुझे याद है, आप वीडियो अगर नहीं देखो तो देख लेना, आपको मिल जाएगा। और पूरा जून का एक मैराथन वीडियो, पूरा जून मंथ का एक मैराथन वीडियो आने वाला है, जिसमें कि पूरा Physics, पूरा केमिस्ट्री, पूरा का पूरा Biology कवर अप होगा एक ही वीडियो में। पूरा मैराथन वीडियो जून में जितने भी मैंने कराया है सबको एक ही वीडियो में ऐसे मैं कवर अप कराने वाला हूँ, ठीक है। चलिए, कहता है प्राकृतिक एवं संश्लेषित बहुलक क्या है, नेचुरल पॉलीमर और आर्टिफिशियल पॉलीमर क्या है, दोनों के दो दो उदाहरण दीजिए। तो कहता है नेचुरल पॉलीमर यानी कि प्राकृतिक पॉलीमर, नेचुरल पॉलीमर प्राकृतिक पॉलीमर। अगर किसी को इंग्लिश में डाउट हो तो वो हिंदी देख लो, किसी को हिंदी में डाउट हो तो इंग्लिश देख लो। तो प्राकृतिक बहुलक उच्च आणविक द्रव्यमान वाले बृहत अणु हैं जो पेड़ पौधे एवं जानवरों में पाए जाते हैं। उदाहरण के तौर पर रबर, प्रोटीन, न्यूक्लिक एसिड इत्यादि, ठीक है। संश्लेषित बहुलक सिंथेटिक पॉलीमर क्या होता है, तो देखिए संश्लेषित बहुलक कृत्रिम रूप से बनाए गए उच्च द्रव्यमान वाले बृहत अणु हैं, जैसे कि प्लास्टिक संश्लेषित कर रबर इत्यादि संश्लेषित बहुलक की श्रेणी में आते हैं। उनके दो विशिष्ट उदाहरण हैं, दो कौन कौन, तो डैक्रॉन, पॉलीथीन, बैकेलाइट और इत्यादि। बैकेलाइट को याद रखना बहुत बार पूछता है आपका किसका एग्जाम्पल है। चलिए क्वेश्चन थर्टी टू, होमोपॉलीमर और कोपॉलीमर में क्या अंतर है, ये भी एक VVI question है, इसको रट्टा मारना ही मारना है। तीनों मोस्ट important Question है, आप कहीं भी उठाकर देखना मिलेगा। होमोपॉलीमर जब एक ही मोनोमर के कई अणु मिलकर बहुलक का निर्माण करते हैं तो वैसे बहुलक को होमोपॉलीमर कहते हैं। उदाहरणार्थ पॉलीथीन, पॉलीविनाइल क्लोराइड और टेफ्लॉन इत्यादि, ठीक है, टेफ्लॉन कोटिंग भी सुने होंगे। नेक्स्ट कोपॉलीमर क्या होता है, इसी में जब दो भिन्न मोनोमर के आपस में संयुक्त होने पर पॉलीमर बनता है तो वैसे वैसे पॉली को कोपॉलीमर कहते हैं। उदाहरण के तौर पर ब्यूना एस, रबर, बेकेलाइट, नायलॉन सिक्स सिक्स इत्यादि।
नाइलॉन सिक्स सिक्स का आपसे ऑब्जेक्टिव पूछ सकता है कि कौन सा पॉलीमर है, तो को पॉलीमर याद रखेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर 33 देख चुके, सॉरी 32 देख चुके, 33 क्या कहता है देखिएगा। टेफ्लॉन पॉली, पॉलीविनाइल क्लोराइड बेकेलाइट के निर्माण में प्रयुक्त एकलक का नाम लिखे। अभी ऊपर मैंने बता दिया, जो इसमें एकलक का यूज होता है ना, टेफ्लॉन में निर्माण के लिए टेट्रा, टेट्राफ्लोरोइथीन का यूज होता है। अगर आप इसे टेफ्लॉन बनाते हो तो टेट्राफ्लोरोइथीन का यूज होगा टेफ्लॉन में, सी एफ टू, ठीक है, मोनोमर का उपयोग होता है। उसी तरीके से पॉलीविनाइल क्लोराइड में आपका विनाइल क्लोराइड का इस्तेमाल होता है, ठीक है। उसी तरीके से बेकेलाइट में आपका मोनोमर जो होता है फिनॉल तथा फॉर्मल्डिहाइड का यूज होता है। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर 34 की तरफ। संरचना के आधार पर बहुलक का वर्गीकरण कैसे किया जाता है? एक one of the most important question, अगर Exam 10 बार में होगा तो 10 बार में से ये सब 6 से 8 बार क्वेश्चन आपको ये पूछा जाता है। चलिए तो कहता है संरचना के आधार पर बहुलक का वर्गीकरण कैसे किया जाता है। तो संरचना के आधार पर बहुलक का वर्गीकरण निम्न प्रकार से किया जाता है। तो क्या क्या करते हैं वो देखो यहाँ पर। पहला, एक रैखिक बहुलक उदाहरणार्थ के तौर पर पॉलीथीन, पॉलीविनाइल क्लोराइड इत्यादि। दूसरा, शाखा श्रृंखला वाला बहुलक उदाहरण के तौर पर पॉलीस्ट्रीन। तीसरा, क्रॉस, क्रॉस, क्रॉस लिंक्ड बहुलक उदाहरण के तौर पर बेकेलाइट और मेलेनाइट, मेमेमाइल। तो ये सारे के सारे तीन श्रृंखलाओं में आपका ये बनता है। और जो अभी नीचे देख रहे हो ना, ब्यूना एन और ब्यूना एस में क्या अंतर है, रट्टा मार के जाना, ये आपका 200 बार 200 बार पूछता है। 2020 में पूछा, 2021 में भी पूछा है, 2022 में भी शायद नहीं था, लेकिन 2023 में ये होने का चांसेस बहुत है। ब्यूना एन और ब्यूना एस में क्या अंतर है, एक important Question है 2023 Exam बोर्ड के लिए। तो ब्यूना एन वन थ्री ब्यूटाइन एवं इक्राइल नाइट्राइल का कोपॉलीमर है, जबकि ब्यूना एस वन थ्री ब्यूटाइन और स्ट्राइन का कोपॉलीमर है। तो इसको रट्टा मार के जाएंगे। 36 आपके एग्जाम्पल नाइलॉन 66 और नाइलॉन 6 में क्रमशः 66 और 6 में क्यों लिखा जाता है, एक इंपॉर्टेंट और बहुत इंपॉर्टेंट आपके बोर्ड एग्जाम्स के लिए क्वेश्चन मेरे प्यारे दोस्त, स्किप मत कीजिएगा। कहता है नाइलॉन 6 एक ही प्रकार के मोनोमर कैप्रोलैक्टम के संघनन बहु बहुलीकरण के फलस्वरूप बनता है। कैप्रोलैक्टम में 6 कार्बन परमाणु होते हैं, इसीलिए नाइलॉन में 6 का प्रयोग किया जाता है। क्यों? क्योंकि परमाणु 6 कार्बन 6, तो नाइलॉन में भी 6 का यूज किया जाता है। नाइलॉन 6 6 में दो भिन्न मोनोमर एटिपिक अम्ल और हेक्सामिथिलीन एडमिन डाइमीन का के संघनन बहु बहुलीकरण के कारण बनता है। दोनों मोनोमर में 6 कार्बन परमाणु होते हैं, इसलिए नाइलॉन में 6 6 और 66 का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, तो समझ गए कि ऐसा क्यों होता है, दोनों में 6 6 का प्रयोग क्यों होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, भूलिएगा नहीं। क्वेश्चन 37, एक ऐसे पदार्थ का नाम लिखे जो एंटीसेप्टिक और डिसइंफेक्टेंट दोनों में कार्य आता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, लास्ट के जितने क्वेश्चन है बहुत इंपॉर्टेंट है। फेनॉल, इसका 0.2% जलीय विलयन
फेनॉल, इसका 0.2% जलीय विलयन एंटीसेप्टिक का कार्य करता है, जबकि 1% आपका डिसइंफेक्टेंट का कार्य करता है फेनॉल, याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर 38, साबुन की अपेक्षा संश्लेषित डिटर्जेंट बेहतर कैसे होता है? साबुन के कंपैरिजन में आपका डिटर्जेंट बेहतर कैसे होता है घुलने की क्षमता में? तो कहता है साबुन का उपयोग जब खरा जल में, खारा जल में किया जाता है तो यह दही के समान अवक्षेप बनता है जो पपड़ी के रूप में अलग हो जाता है। अतः साबुन का उपयोग वस्तुओं को साफ करने में असक्षम होता है। संश्लेषित डिटर्जेंट खारा जल में झाग उत्पन्न करता है और वस्तुओं को साफ करने में सक्षम होता है। अतः सिंथेटिक डिटर्जेंट बेहतर है। समझ गए, साबुन आप देखोगे झाग उत्पन्न नहीं करता है, लेकिन ऐसे आपका डिटर्जेंट कर देता है, इसलिए साफ भी आराम से डिटर्जेंट करता है, साबुन नहीं। तो कपड़े हम लोग धोते हैं डिटर्जेंट से, ना कि साबुन से। हाँ, शरीर हम लोग धोते हैं साबुन से भी डिटर्जेंट से। नीचे कमेंट करना आप लोग किससे धोते हो, मैं तो भाई सबसे धो लिया था। चलिए आगे कहता है क्वेश्चन नंबर जो 39 है, हाइपरटेंशन, मलेरिया एवं दर्द के इलाज में प्रयुक्त एल्कोलाइड का नाम लिखें। हाइपरटेंशन में आपका रिस्पर्सन यू, यूज होता है, याद रखिएगा। चलिए हाइपरटेंशन के इलाज में रेस्प-, रेस्परीन का प्रयोग किया जाता है, मलेरिया के इलाज में क्यूनिन का इलाज यूज किया जाता है और दर्द निवारक के रूप में मॉर्फिन का यूज किया जाता है। तो याद तीनों के तीनों समझ गए। आते हैं क्वेश्चन नंबर 40 की तरफ जो कि लास्ट है, और लास्ट क्वेश्चन निकल गया आपका बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम्स के लिए 40 नंबर, कि आपका एंटीबायोटिक क्या है। सबसे पहले खोजे गए एंटीबायोटिक का नाम लिखे। एंटीबायोटिक क्या होता है तो ध्यान से सुनना मेरे प्यारे दोस्त। एंटीबायोटिक वो रासायनिक पदार्थ है जो कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म के मेटाबॉलिक प्रोसेस में प्रवेश कर उन्हें मार देता है या उनके वृद्धि को रोक देता है। पेनिसिलिन एक जो कि एक एंटीबायोटिक है, खोज सबसे पहले हुई थी। एंटीबायोटिक एक आपका रासायनिक पदार्थ है, ठीक है, केमिकल आपका सब्सटेंस है जो कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म के मेटाबॉलिक प्रोसेस को क्या करता है, प्रवेश कर उन्हें मार देता है और या तो उनके वृद्धि को रोक देता है। और सबसे पहला जो एंटीबायोटिक था वो पेनिसिलिन था, ठीक है, जिसकी की खोज हुई थी। तो मेरे प्यारे दोस्त यही थे हमारे सेक्शन डी के। तो यारो हमारा जो क्लास होता है वो एकदम ख़त्म होता है और 12th क्लास के तीनों ही सब्जेक्ट का जो वीडियो एक ही वीडियो में मैंने आपको बताया था, Physics Biology केमिस्ट्री का, वो हमारा जो क्वेश्चन का सेशन है वो कंप्लीट होता है। अब आप ऐसे नेक्स्ट वीडियो भी आएगा तो वो इसी तरीके से आपको आने वाला है, 2 घंटे 3 घंटे की वीडियोज़ होंगी, लेकिन सारे important Question उसमें इंक्लूडेड होंगे। तो बहरहाल अगर आपने आज का वीडियो देखा है तो आप कमेंट करके बताना कि आप लोगों को कैसा लगा। वीडियो जरा भी पसंद आया मेहनत का थोड़ा सा भी तो लाइक करना, नहीं आया तो डिसलाइक कर सकते हो। हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो में, और इसका PDF टेलीग्राम से आप ले सकते हो, फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई भी चार्ज नहीं है। और इसी तरह की वीडियोस पाने के लिए फ्यूचर में आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में। आपका हमारे इस वीडियो पर अपना बहुमूल्य समय देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत। पढ़ते रहिए Exam की तैयारी।